Hello everybody, this is Dhiraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस Video लेक्चर से एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। Class 7th Civics का चैप्टर, चैप्टर है a shirt in the market. अब आप सोच रहे होंगे ये कैसा चैप्टर है, a shirt in the market, shirt के बारे में और शर्ट भी मार्केट में, तो मार्केट शर्ट कुछ ऐसा रिलेशन समझ में आया? चलो अभी रिलेशन एस्टैब्लिश करते हैं हम। पिछले चैप्टर में हमने क्या पढ़ा था, जो पिछला चैप्टर था Civics का आपका, तो पिछले चैप्टर में आपने डिफरेंट मार्केट्स देखे थे। उन डिफरेंट मार्केट्स में भी आपने बहुत सारे इशू देखे थे कि किस तरह से सारे मार्केट्स जुड़े हुए रहते हैं, मार्केट सभी तरफ है, चारों तरफ। और जो लास्ट टॉपिक था पिछले चैप्टर का वो क्या था, मार्केट एंड इक्वालिटी। एक और इंटरेस्टिंग चीज बताऊं, इस चैप्टर में भी हम सेम टॉपिक पढ़ेंगे लेकिन कुछ अलग चीजें देखेंगे। तो अब जब हम बात करते हैं मार्केट एंड इक्वालिटी की, तो एक सवाल के साथ में छोड़े गए थे आपको पिछले चैप्टर में। क्या था वो सवाल कि क्या मार्केट में इनइक्वालिटीज हैं या नहीं है? तो आपने उस सवाल का जवाब भी दे दिया था कि हाँ मार्केट में इनइक्वालिटीज हैं। अब वो इनइक्वालिटीज किस तरह से बट-, अ, बटी हुई है मार्केट में, उसी चीज को ये पूरा का पूरा चैप्टर समझाने वाला है। मैंने आपको चैप्टर पूरा समझा दिया कि चैप्टर किस बारे में। बिलीव मी, चैप्टर बस इसी बारे में कि किस तरह से मार्केट में इनइक्वालिटीज हैं, कौन-कौन है मार्केट में। एक जो शर्ट है तो वो शर्ट जैसे चैप्टर जो है ना, तो हेडिंग से समझो, वो शर्ट के थ्रू हम क्या करेंगे, शर्ट के थ्रू एक पूरी की पूरी स्टोरी को चलाने वाले हैं कि मार्केट कैसे काम करता है। ठीक है, चेन ऑफ मार्केट समझेंगे, producer of the cotton to the buyer of shirt, ये कॉटन से किस तरह से शर्ट बनाए। किसी ने कॉटन ग्रो करी होगी, कॉटन एक क्या एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट है, किसी ने कॉटन ग्रो करी होगी, उस कॉटन से धागा बना होगा, धागे से कपड़ा बना होगा, कपड़े पे डाई की गई होगी, डाई करने के बाद में उसकी सिलाई की गई होगी, ठीक है, सिलाई करने के बाद में शर्ट बना होगा, शर्ट फिर आपने पहना, ठीक है। तो अब क्या होता है कि जो पूरा प्रोसेस होता है वो प्रोसेस समझेंगे हम। प्रोसेस के अलावा क्या, buying and selling is taking place at every shop. तो अब जैसे आपने देखा कि कहीं प्रोड्यूस हुआ है कॉटन, तो कॉटन प्रोड्यूस हुआ है तो वो भी कहीं शॉप में जाके बिका होगा, उस कॉटन से धागा, धागे से कपड़ा, कपड़े से, अ, शर्ट। तो ये जो पूरी प्रोसेस रहती है, तो हर प्रोसेस पे बाइंग एंड सेलिंग हो रही है, मार्केट एक्टिविटीज हो रही है, ठीक है, इकोनॉमिकल एक्टिविटीज हो रही है कि कोई खरीद रहा है, कोई बेच रहा है, ये सारी चीजें हो रही है, वो समझेंगे हम। और साथ ही साथ में अब सवाल उठेंगे बहुत सारे, does everyone benefit equally from this. तो ये जो, अ, कॉटन प्रोडक्शन से लेके शर्ट, अ, मतलब कॉटन प्रोड्यूस हुई और शर्ट बिका है, तो यहां तक की जो पूरी चेन थी, ये जो पूरा बाइंग सेलिंग हुआ, तो इसमें क्या हर इंसान इक्वली बेनिफिट हुआ है, मतलब हर इंसान को इक्वल बेनिफिट्स मिले, नहीं मिले, ठीक है, कैसे नहीं मिले, क्यों नहीं मिले, सारे जितने भी सवाल आपके मन में उमड़ रहे हैं ना इस समय, सारी चीजों को हम क्या करेंगे, सारी चीजों को हम इस पूरे चैप्टर में बहुत अच्छी तरह से पढ़ने वाले हैं। फाइन, अब देखो क्या है, तो एंड मेनी सच क्वेश्चंस, तो एंड मेनी सच क्वेश्चंस में जो इसके साथ में और भी जुड़े हुए बहुत सारे क्वेश्चन है। अगर इक्वल बेनिफिट्स नहीं मिल रहे तो क्यों नहीं मिल रहे हैं, ठीक है, किसको ज्यादा बेनिफिट्स मिल रहे हैं, किसको कम बेनिफिट्स मिल रहे हैं, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन है ना, सारे क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। I hope you got the broad theme about the chapter. जैसा आपको पता है कि वाला जो Video लेक्चर होता है, किसी भी चैप्टर का पहला Video लेक्चर एक इंट्रोडक्टरी Video लेक्चर होता है। आ, कुछ लोग समझते हैं कि इसमें तो कुछ नहीं है, बस सर प्रवचन देते हैं, इसको नहीं देखते हम तो नेक्स्ट Video से डायरेक्ट देखेंगे। लेकिन समझने की जरूरत है, ये Video लेक्चर में आपको थीम समझ में आ जाती है, तो जब आगे आप चैप्टर पढ़ोगे ना तो कहीं ना कहीं बैक ऑफ the mind चलता रहेगा कि अच्छा ये चैप्टर इस बारे में है, आ स्टार्टिंग में बताया था ना, ये वही तो चीज आ रही है, तो ये समझना जरूरी है। अब what we are going to study in this chapter, इस पूरे चैप्टर में हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं देखो, तो हम देखेंगे कि कॉटन प्रोडक्शन, तो कॉटन फार्म इन कुर्नूल, ठीक है, ये कॉटन फार्म के बारे में देखेंगे हम आंध्र प्रदेश के, क्लियर है। और फिर उसके बाद में क्लोथ मार्केट ऑफ इरोड, तो कॉटन से क्या बनता है, क्लोथ बनता है, तो इरोड तमिलनाडु का जो क्लोथ मार्केट है उसके बारे में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे, ठीक है। फिर Putting - Out System क्या होता है ये अभी बताऊं या फिर वीडियो लेक्चर में, फिर अभी बता दूंगा तो तब क्या बचेगा। Putting - Out System भी पढ़ेंगे हम, समझेंगे कैसे काम करता है। Weavers producing cloth at home, ठीक है, जो वीवर्स हैं तो वो घर से क्लोथ प्रोड्यूस कर रहे हैं, कैसे क्या हो रहा है। फिर ये वीवर्स जो हैं तो वीवर्स कहीं ना कहीं क्या होता है, इनइक्वालिटी का ज्यादा शिकार बनते हैं, तो उन्होंने कोऑपरेटिव्स बनाए। कोऑपरेटिव्स क्या होते हैं पता है आपको, कि सारे लोग साथ में आके काम करते हैं और साथ में आके काम करने से उनकी आ, वो जो आ, कह सकते हैं कि डिसएडवांटेजेस जो उनके ऊपर होते थे उससे कहीं ना कहीं बच जाते हैं वो। कैसे, ये डिस्कस करेंगे हम इस वीडियो लेक्चर में, क्लियर है। The garment exporting factory near Delhi, अब देखो क्या है, तो ये गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री है, एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री मतलब ये कहीं बाहर पहुंचा रही है, कहां पहुंचा रही है, शर्ट इन यूनाइटेड स्टेट्स। तो अब देखो, अब यहां से कॉटन से लगा के पूरा शर्ट बन गया और शर्ट कहां जाके बिक रहा है, यूनाइटेड स्टेट्स में जाके बिक रहा है शर्ट। तो ये पूरी प्रोसेस हम समझेंगे a shirt in the market कैसे काम करता है, और इस पूरी प्रोसेस में जो इनइक्वालिटी वाला क्वेश्चन है ना, जो पिछले चैप्टर से उधार लेके आए हम, उस क्वेश्चन के साथ में सारी चीजों को पढ़ते चलेंगे, समझते चलेंगे। मजा आया, ठीक है। अब देखो क्या है, who are gainers in the market. अब मार्केट में अब सवाल ये आता है कि चलो ये तो पूरी प्रोसेस हो गई और आपने ये भी बता दिया कि मार्केट में इनइक्वालिटी है, ठीक, लेकिन मार्केट में इनइक्वालिटी है तो किसको ज्यादा फायदा हो रहा है, किसका नुकसान हो रहा है, who are gainers, ठीक है। फिर उसके बाद में मार्केट एंड क्वालिटी, तो अब ये भी देखेंगे क्वालिटी नहीं है, ओहो, ठीक है, इक्वालिटी, तो मार्केट एंड इक्वालिटी, इस चीज को भी फिर हम क्या करने वाले हैं, समझने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। तो ये पूरी थीम बताई मैंने आपको, सारे चैप्टर्स बता दिए, मतलब चैप्टर के सारे टॉपिक्स बता दिए कि क्या-क्या हम पढ़ने वाले हैं, और लास्ट में एनसीईआरटी सोल्यूशन हर बार की तरह इस बार भी। तो ये पूरी सारी चीजें हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। I hope you got the concept what I am trying to explain to you. Fine, किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Chapter के नोट्स आप वेबसाइट पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, तो Magnet Brains एक फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के सारे video lectures free of cost available है, जिसमें आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट होता है, सभी सब्जेक्ट्स का, सभी चैप्टर्स का, सारी चीजें क्लियर है। तो आप अपनी तैयारी जो है वो घर बैठ के आराम से कर सकते हैं, ठीक है। वीडियो लेक्चर्स आपको पसंद आते हैं तो आप देखते हैं, सारी चीजें आपको समझ में आती है तो आप बताते भी हैं कमेंट सेक्शन में, तो उसी तरह से इस बार भी बताना होगा। फाइन, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से स्टार्ट करेंगे कॉटन फार्म इन कुर्नूल के साथ में। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे a cotton farm in Kurnool. सबसे पहला सवाल, कुर्नूल क्या है, जगह है, कहां है, सारी चीजें बताते हैं। देखिए, पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन बताया था कि चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। चैप्टर कौन सा हमारा है? A shirt in the market. अब शर्ट बनानी है आपको तो शर्ट में कॉटन लगेगी, तो हम कॉटन से ही स्टार्ट करेंगे। शर्ट की पूरी जर्नी स्टार्ट करेंगे कॉटन से शर्ट बनने तक की। बीच में बहुत बहुत सारी कहानियां पढ़ते जाएंगे, उन कहानियों के थ्रू हम कुछ सीखेंगे। और जो मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि वो जो इनइक्वालिटी वाला क्वेश्चन है ना, कि मार्केट अनइक्वल होता है, मार्केट में इनइक्वालिटीज एग्जिस्ट करती है, उस क्वेश्चन को पकड़े रखना अपने साथ, ठीक है। तो उस क्वेश्चन की मदद से आप सारी चीजें समझते जाओगे। क्लियर? अब देखो क्या है यहाँ पे, आ, स्वप्ना की कहानी है, a small farmer, farmer in Kurnool. Clear है? कुर्नूल समझा देते हैं, देखो कहाँ है। तो आ, ये इंडिया है हमारा पूरा, इंडिया में यहाँ पे आंध्र प्रदेश है, ठीक है, तेलंगाना अलग हो गया ये, तो ये तेलंगाना अलग हो गया। अब क्या होता है, ये तेलंगाना है, ये आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश में एक डिस्ट्रिक्ट है कुर्नूल, क्लियर है, बॉर्डर पे एकदम। तो ये कुर्नूल की हम कहानी पढ़ने वाले हैं। कुर्नूल में स्वप्ना एक कॉटन फार्मर है, कॉटन कल्टीवेटर है, क्लियर है। तो अब क्या होता है, she cultivates cotton, एक इनपुट है ना, कॉटन एक तरह से क्या है, कॉटन बनेगा तभी तो शर्ट बनेगा कॉटन से, क्लियर है। चलो कॉटन भी उसने कल्टीवेट कर लिया, बढ़िया खेती कर रही है अपनी, लेकिन प्रॉब्लम कहां आती है देखिए, तो she was forced to sell her cotton to a local trader. अब सवाल उठता है वाई फोर्स्ड बोला ना मैंने, तो क्यों मजबूर थी वो, ये बताइए। अब देखो क्या होता है कि स्वप्ना जो है तो खेती करने के लिए अब उसे कॉटन कल्टीवेट करना है तो बहुत सारे उसे क्या लगेंगे, इनपुट लगने वाले हैं। कैसे, क्या क्या इनपुट लगेंगे, तो उसे फर्टिलाइजर लगेंगे, सीड्स लगेंगे, ठीक है, पेस्टिसाइड्स वगैरह सारी चीजें लगेगी। तो इसके लिए क्या होता है कि इस लोकल ट्रेडर से स्वप्ना क्या करती है, पैसे उधार ले लेती है। कितने, 2500 रुपीज। अब जब स्वप्ना 2500 रुपीज उधार लेती है तो उसे बहुत ज्यादा क्या इंटरेस्ट रेट ज्यादा पे करना पड़ेगा, ठीक है, उसे इंटरेस्ट रेट ज्यादा पे करना पड़ेगा। लोकल ट्रेडर ने तभी बोला कि तभी उधार दूंगा मैं पैसे, जब तुम इंटरेस्ट इतना पे कर पाओगी। स्वप्ना ने बोल दिया ठीक है ढाई हजार दे दो, ढाई हजार के तीन हजार रुपए मैं आपको वापस लौटाऊंगी। चलो बात बन गई यहाँ पे। फिर उसके बाद में क्या, देखो पूरी स्टोरी समझो तो स्वप्ना खेती करती है, मेहनत करती है दिन रात, मेहनत करने के बाद में वो कॉटन ग्रो करती है, ठीक है, उसकी जो कॉटन बॉल्स रहती है तो वो अब राइप हो जाती है। तो अब समय आ गया कि कॉटन बॉल्स से कॉटन निकाल लिया जाए। जैसे आप देखोगे ना तो इस तरह से क्या होता है, ये कॉटन बॉल्स जो रहती है वो अपना मुंह इस तरह से खोल देती है और फिर आपको क्या करना रहता है, प्लक करना रहता है हाथ से इस कॉटन को। तो कॉटन प्लक करती है, वो कॉटन अपना पूरा कल्टीवेट कर लेती है। कल्टीवेट करने के बाद में हार्वेस्टिंग जब हो जाती है, प्लकिंग हो जाती है पूरी, ठीक है, अब वो क्या करती है, अपना कॉटन बेचती है। किसे, लोकल ट्रेडर को ही बेचना पड़ेगा। अब आप अभी भी सोच रहे होंगे कि लोकल ट्रेडर को क्यों बेचना है, लोकल ट्रेडर से तो पैसे उधार लिए थे। लेकिन लोकल ट्रेडर ने कंडीशन भी रखी थी क्या, कि पैसे पे इंटरेस्ट रेट तो ज्यादा देना ही पड़ेगा, साथ ही साथ में जो तुम कॉटन कल्टीवेट करोगी वो कॉटन भी मुझे ही बेचना, किसी और को नहीं बेच सकती हो तुम, ठीक है। स्वप्ना को पता था शहर में जाके बेचूंगी तो शायद अच्छे पैसे मिल जाते, लेकिन ट्रेडर ने इसीलिए जाल में फंसा लिया अपने कि तुम्हें कॉटन मुझे ही बेचना पड़ेगा। चलो ठीक है, क्लियर है। अब देखो स्वप्ना ने जब बोला कि हाँ ठीक है मैं तुम्हें ही बेचूंगी। स्वप्ना अब कॉटन बेचने गई है, तो टू क्विंटल कॉटन था सपना का, फोर क्विंटल कॉटन था। तो अब क्या होता है कि जो ट्रेडर था, तो ट्रेडर क्या करता है, फिफ्टीन हंड्रेड के रेट पे स्वप्ना से पूरा का पूरा फोर क्विंटल कॉटन जो है वो खरीद लेता है। जैसे आप देखोगे ना तो आ, क्या होता है, cotton purchasing in wholesale market, तो होलसेल मार्केट में से बल्क में पूरा कॉटन खरीद लिया जाता है। इस तरह से आप देखो बहुत सारा, सारे किसान लाते हैं, सारा कॉटन एक साथ खरीद लिया जाता है। तो अब आ, सपना का जो कॉटन होता है, तो स्वप्ना का कॉटन था सिक्स थाउजेंड रुपीज का। अब six thousand rupees local traders, जो लोकल ट्रेडर था वो स्वप्ना को देने वाला था, तो उसने क्या किया, थ्री थाउजेंड रुपीज तो खुद रख लिए। खुद क्यों रखे, तो अब ध्यान करो, मैंने बताया ना स्टार्टिंग में उधार लिए थे, तो स्वप्ना के तीन हजार रुपए तो वो कट गए। अब स्वप्ना को मात्र तीन हजार रुपए मिले, ठीक है। तो स्वप्ना थोड़ी सी ऐसा देख के एक रिएक्ट करती है कि क्या सिर्फ तीन हजार ही रुपए मिले, क्यों? क्योंकि जो लोकल ट्रेडर था उसने सिर्फ पंद्रह सौ रुपए रेट लगाए। स्वप्ना को मनी मन कहीं ना कहीं पता है कि मार्केट में रेट क्या चल रहा है कॉटन का, एटीन हंड्रेड रुपीज चल रहा है। तो हर क्विंटल पे थ्री हंड्रेड रुपीज का लॉस, मतलब फोर क्विंटल्स पे ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज का लॉस। तो अब जो लोकल ट्रेडर है तो बोलता है कि यही रेट चल रहा है मार्केट में, आजकल तो बहुत ज्यादा कॉटन आ गई तो प्राइस कम हो गया है, आपको लेना है तो लो, नहीं तो मत लो, इस तरह से। तो क्या होता है कि स्वप्ना बोलती कि नहीं नहीं सेठ गुस्सा क्यों होते हो आप, ठीक है, क्योंकि स्वप्ना को डर भी था उस लोकल ट्रेडर का, कैसे कि कल को अगर पैसे उधार लेने की जरूरत पड़ गई, मान लो नौबत आ गई, कहीं बच्चे बीमार हो गए, कुछ हो गया, तो स्वप्ना किसके पास जाएगी, तो स्वप्ना जो इसके अगेंस्ट में भी नहीं जा, जा सकती थी। Though she knows that the price of cotton is eighteen hundred rupees per quintal, city में ये रेट चल रहा है। तो अब स्वप्ना सोचती थी कि काश इस सीजन पे थोड़ा अच्छा पैसा मिल पाता, लेकिन वो हो नहीं पाया। तो प्रैक्टिकली अब अगर यहाँ पे आप देखोगे, पूरी कहानी मैंने आपको समझाई, तो a cotton farm in Kurnool, तो जो shirt in the market है, उस शर्ट के लिए कॉटन जो बन रहा है वो देख लिया आपने, कॉटन कहां बन रहा है, गांव में कल्टीवेट हो रहा है, बन रहा है क्या है, ग्रो हो रहा है। अब वो लेकिन जो कॉटन ग्रो कर रहा है, जो फाउंडेशन डाल रहा है उस शर्ट के लिए, उस इंसान ने इनइक्वालिटी को सफर किया नहीं किया मार्केट में, किया है ना। आपने देखा किस तरह से मार्केट में जो बिचौलिए होते हैं, जो ट्रेडर्स हैं, जो बीच में मिडिलमैन है, वो क्या कर रहा है, वो अपना प्रॉफिट पकाने के चक्कर में एक्सप्लॉइट कर गया किसको, प्रोड्यूसर को। तो यहां पे आपको एक पर्सपेक्टिव समझ में आया। जैसे यहां पे दिया गया, Swapna's earning from cotton cultivation is barely more than what she might have earned as a wage labourer. तो बोलती इससे अच्छा तो मजबूर मजदूर की तरह काम कर लेती मैं, तो उतना ही पैसा मिलता जितना मुझे कॉटन कल्टीवेट रात दिन मेहनत करने के बाद मिला है। तो इस तरह से क्या है कि मार्केट एक्सप्लॉइटेटिव हो गया वीक के टुवर्ड्स, इनइक्वालिटी यहां पे आई, आया ना समझ में। तो अब इस, इसी कहानी को मजेदार कहानी और आगे से आगे बढ़ाते रहेंगे हम स्वप्ना की कहानी। फिर जैसे अब कॉटन तो बन गया, कॉटन से क्या बनेगा, थ्रेड बनेगा, क्लोथ बनेगा। तो अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम क्लोथ मार्केट देखेंगे इरोड का, ठीक है, आंध्र प्रदेश से नीचे जाएंगे तमिलनाडु में, फाइन। तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम जो नेक्स्ट टॉपिक है आपका उसे डिस्कस करने वाले हैं। यहां तक सारी चीजें क्लियर है, किसी प्रकार का कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Notes आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnet Brains dot com से डाउनलोड कर सकते हैं, परचेज कर सकते हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज, magnet brains एक ऑनलाइन एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जो क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के सारे सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स, चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, सारी चीजें free of cost video lectures के फॉर्मेट में अवेलेबल करवाता है। तो आप अपना पूरा सिलेबस इन वीडियो लेक्चर्स के थ्रू कंप्लीट कर सकते हैं, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रख सकते हैं घर पे बैठे बैठे आराम से। किसी प्रकार के कोई डाउट है तो feel free to ask in comment section. Next video lecture में नया टॉपिक पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the cloth market of Erode. पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था कि किस तरह से स्वप्ना जो है, जो एक कॉटन प्रोड्यूसर है, उसे प्रॉब्लम्स इनइक्वालिटी फेस करना पड़ी मार्केट सिचुएशन में। हमने कुरनूल की कहानी से समझा कि कैसे चीजें ऑपरेट करती है। A shirt in a market पढ़ रहे हैं तो शर्ट का जो बेस बनने वाला है वो कॉटन से ही बनेगा, कॉटन से धागा बनेगा, ठीक है। तो वो हमने देखा कि जो कॉटन प्रोड्यूस कर रहा है, जो कॉटन प्रोड्यूसर है, उसे मार्केट कितना एडवांटेज दे रहा है, क्या वो फेवरेबल सिचुएशन में है? तो हमने देखा नहीं, स्वप्ना को तो सही कीमत भी नहीं मिल पा रही। क्यों? क्योंकि जो मिडिल मैन है वो कहीं ना कहीं उसका प्रॉफिट एक्सप्लॉइट कर ले जा रहा है, ठीक है। चलो बढ़िया, अब देखो क्या है, तो इरोड बाई वीकली मार्केट। अब इरोड बाई वीकली मार्केट क्या है कि इरोड कहाँ है पहले ये समझ लो। तो तमिलनाडु में है इरोड, हमने देखा था कुरनूल आंध्र प्रदेश में था, आंध्र प्रदेश से नीचे आओगे तो इरोड, ठीक है, इरोड है तमिलनाडु में। अब तमिलनाडु में इरोड जो है तो वहां बाई वीकली मार्केट लगता है, हफ्ते में दो दिन, ठीक है। तो वो जो मार्केट लग रहा है वो मार्केट कैसा है, तो यहाँ पे जो मार्केट लग रहा है यहाँ पे कॉटन वॉटन नहीं बिक रही है, यहाँ पे क्लोथ बिकता है, क्लोथ खरीदा जाता है, बेचा जाता है, कपड़ा, कपड़ा बाजार है, ठीक है। तो a large variety of cloth is sold in this market. अब कौन बेचता है या मतलब जानने वाली बात है, ठीक है। तो जैसे आप एक शॉप देखोगे, यहाँ पे इरोड की एक शॉप का जैसे फोटोग्राफ दिया, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं व्हाइट कलर का क्लोथ वो खरीद रहे हैं, बेच रहे हैं, ये सारी चीजें हो रही हैं, ठीक। तो अब ये पूरा का पूरा एक चेन में काम करता है। पिछले चैप्टर में हमने आपको चेन बताई थी कि किस तरह से चेन काम करती है। तो चेन में प्रोड्यूसर होता है, ठीक है, बीच में ट्रेडर्स होते हैं, कंज्यूमर होते हैं, सारे लोग होते हैं। तो उसी तरह से यहां पे भी क्या होता है, चेन में काम होता है चीजों का। तो वीवर्स होते हैं और मर्चेंट्स होते हैं। अब देखो यहां पे मैंने एरो जो बनाया उस पर अगर ध्यान दोगे तो आप दोनों वीवर्स भी मर्चेंट्स के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं और मर्चेंट्स भी वीवर्स के ऊपर। तो मर्चेंट्स क्या करते हैं, मर्चेंट्स इधर उधर से यार्न वगैरह इकट्ठा कर लेते हैं, धागा इकट्ठा कर लेते हैं, और वो वीवर्स को क्या कर देते हैं, वो धागा दे देते हैं, बोल देते हैं कि धागा ले जाओ अपने घर। क्या करना, पतंग उड़ाना नहीं, पतंग नहीं उड़ाना है इस धागे से, इस धागे से आपको कपड़ा बनाना है, बुनना है। वीवर का काम क्या होता है, वीविंग, ठीक है। वीवर यानी क्या होता है, बुनकर, जो धागे से कपड़ा बनाता है, ठीक। तो वीवर्स को धागा दिया जाता है बुनने के लिए कि आप बुन के एक कपड़ा बना लो, उसको वीव करके एक कपड़ा बना लो, क्लोथ रेडी कर लो, ठीक है। तो मर्चेंट्स क्या करते हैं, वीवर्स को यार्न दे देते हैं, बदले में वीवर्स वही यार्न से मर्चेंट्स को क्लोथ बना के ला देते हैं। अब आप बोलोगे मर्चेंट क्या करता है, क्लोथ का तो सारे कपड़े खुद पहन लेता है क्या? नहीं, मर्चेंट क्लोथ को आगे ले जाता है, वो ट्रेडर्स को देता है। तो ट्रेडर्स क्या करते हैं, अलग अलग कंट्री के अलग अलग पार्ट में जाके अलग अलग कस्टमर्स को, कंज्यूमर्स को बेच देते हैं, ठीक है। तो इस तरह से क्या होता है, चीजें काम करती है एक मार्केट में। आया समझ में, shirt in the market. तो अब देखो आप, हमने देखा कि शर्ट बनने के लिए कॉटन प्रोड्यूस होता है, पिछले वीडियो में देखा, ठीक, वहां पे मार्केट कंडीशंस को समझा। अब वो कॉटन से क्या हो गया, धागा बन गया। धागा बनने के बाद में जब कपड़ा बनता है तो कपड़ा भी जो है मार्केट में किस तरह से बनता है, तो उसमें भी एक चेन रहती है, मर्चेंट्स, वीवर्स, ट्रेडर्स और अल्टीमेट कंज्यूमर्स। क्लियर है? और इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू अगर हम समझें तो चलो एग्जाम्पल आपकी बुक में दिया है, एग्जाम्पल ये रहा। क्लियर? अब देखो यहाँ पे क्या है, this is a merchant shop, merchant shop in bazaar. Over the years these traders have developed extensive contact with uh, government firms around the country from whom they get orders. These traders purchase the yarn thread from others. अब देखो क्या है, तो ये एक लल्लू लाले लाल है, ठीक है। तो अब ये क्या करते हैं, ये यहाँ के मर्चेंट है। अब ये क्या करेंगे, इन्होंने एक, एक नेटवर्क डेवलप कर लिया। उन्हें पता है कि मुझे क्लोथ किस किस ट्रेडर को बेचना है, ठीक है, मुझे क्लोथ बनाने के लिए वीवर्स चाहिए रहेंगे तो वीवर्स भी अभी पिक्चर में आएंगे, ये वीवर्स आएंगे, ठीक है। उसके पहले वो क्या तय कर लेता है कि ये क्लोथ बन जाएगा तो वो तो मैं ट्रेडर्स को बेच दूंगा, लेकिन क्लोथ बनाने के लिए धागा भी लगेगा, तो मुझे धागा किस किस ट्रेडर से खरीदना है, धागा भी किसी ट्रेडर ने बनवाया होगा, तो वो धागा खरीदना और फिर धागे से कपड़ा बना के देना और कपड़ा बनवाना मर्चेंट से, ये पूरा सब कुछ मार्केट का पार्ट होता है। क्लियर है? अब देखो क्या किया जाता है, तो इस तरह से इन्होंने अपना एक आ, कह सकते हैं शॉप लगा के रखी है। जैसे हमने देखा क्या कि क्लोथ मार्केट इन इरोड, तो इरोड में किसी ने शॉप अपनी खोल के रखी होगी। क्लियर? अब क्या होता है, the weavers live in villages around the around and take the yarn supplied by these traders. तो अब क्या होता है कि ये जो ट्रेडर्स हैं, ये ट्रेडर्स क्या करते हैं, यार्न जो सप्लाई करते हैं और यार्न के बदले में क्या देंगे इन्हें, यार्न के बदले में पैसा भी दे देंगे, यार्न दे देंगे और यार्न के साथ साथ में पैसा देंगे, मतलब बदले में नहीं, साथ साथ में पैसा देंगे, बोल देंगे कि ये धागे से आप कपड़ा बना दो बस, ठीक है। तो the weavers live in village around the around and take yarn supplied by these traders to their homes where the looms are located in shed adjacent to their houses. मतलब घर के बाजू में उन्होंने शेड लगा के रखी है, वहां पे क्या है, लूम में धागे से कपड़ा बन जाएगा। This photograph shows a power loom in one such home, ठीक है। तो ये पावर लूम बता रही है कि हाँ यहाँ पे ऐसे पावर लूम काम करती है। Clear? The weavers and their families spend long hours working on these looms. और ये वीवर्स जो हैं तो ये क्या करते हैं, वीवर्स और उनकी फैमिली सारे लोग मिलके आ, काफी समय क्या करते हैं यहाँ पे आ, शेड में ये काम करते हुए बिता देते हैं। क्लियर? अब आगे देखो क्या है, हाँ तो वीवर भी काम कर रहा है, वीवर के साथ में उसके बच्चे वगैरह, वाइफ वगैरह सब लोग लूम चलाना सीख ही लेते हैं धीरे धीरे। Clear? The weaver and their family spend long hours working in these looms. Most weaving units have 2 to 8 power looms on which the yarn is woven into cloth. Power loom भी समझा देता हूं। देखो पहले हैंडलूम हुआ करती थी जो हाथ से चलती थी, अब पावर लूम में क्या है, दोनों चीजें रहती है, तो मतलब इसमें आपको ऑपरेट भी करना पड़ेगा हाथ से, लेकिन सब कुछ पावर से, इलेक्ट्रिसिटी से चल रही है सारी चीजें। अब क्या होता है, तो यहाँ पे जैसे 2 टू 8 पावर लूम होती है एक वीवर के पास में, और वो खूब आ, काम करते हैं, एक दो लेबर अपने यहाँ हायर कर लेते हैं, ठीक है। A variety of saris, towels, shirting, Ladies dress material and bedsheets are produced in these looms. तो तरह तरह का प्रोडक्ट जो है वो प्रोड्यूस होता है इन पावर लूम्स में। प्रोडक्ट, प्रोडक्ट प्रोड्यूस होने के बाद क्या होता है, अब जैसे उन्होंने धागे से कपड़ा बना लिया, अब धागा किसी और का था, इन्हें कपड़ा वापस लौटाना है, ऐसा तो नहीं कि कपड़ा बनाया तो अपना शर्ट बना के पहन लेंगे, वो क्या करेंगे, उस कपड़े को लौटाएंगे ना। तो, uh, they then bring back the finished cloth to the traders. Here they can be seen getting ready to go to the merchant in the town. जैसे अब आप यहाँ पे देखो तो तैयारी कर रहे हैं ये लोग, ठीक है, कि क्या आप अपना जितना प्रोडक्ट बनाया सब इकट्ठा करो, हमें कहाँ दे के आना है, ये किसी मर्चेंट को दे के आना रहेगा ना। तो the trader keeps an account of yarn given and pays them money for weaving this into cloth, ठीक है। अब क्या करता है ट्रेडर, तो ट्रेडर जब आ, ट्रेडर के पास ही कपड़ा लेके पहुंचे तो ट्रेडर को पता रहता है मैंने इतना इतना यार्न दिया था, इन्हें इतना धागा दिया था, इतने धागे के हिसाब से इतना कपड़ा बनना चाहिए इनका। तो वो ट्रेडर देखता है कि हाँ इतना धागा दिया था, इतना कपड़ा लाए, तो कपड़े के बदले में पे भी कर देता है उन्हें और आ, काम खत्म हो जाता है। तो इस तरह से आप देखो, आप पूरा एक सिस्टम जो है क्लोथ मार्केट जो है, तो वो जो कॉटन से क्लोथ तक की प्रोसेस है वो ऐसे काम करती है। आया समझ में? अब ये जो प्रोसेस है ना, इसमें एक Putting - Out System भी होता है। क्या होता है Putting - Out System, जानना है? ये हम आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में बताएंगे। फाइन, तो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं। अब देखो आपने अभी क्या पढ़ा, आपने सेवन Civics पढ़ा, लेकिन आपको ऐसे ही क्या पढ़ना है, अगर हिस्ट्री पढ़ना है, जियोग्राफी पढ़ना है, तो Magnet Brains पे हर चीज पढ़ सकते हो आप, पता है कि नहीं आपको? तो क्या करना है आपको, कुछ नहीं करना है, यूट्यूब पे सर्च करना है, आपको जो भी चैप्टर पढ़ना है, जो भी क्लास का चैप्टर पढ़ना है, सर्च करो, स्पेस Magnet Brains लगाओ, आपके सामने चैप्टर होगा। इसी तरह से कंप्लीट एक्सप्लेनेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। क्लियर है? नोट्स अगर आपको चाहिए तो आप वेबसाइट पे जा सकते हैं उस चीज के लिए। क्लियर? Magnet Brains पे क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक, सिर्फ आप ही की क्लास का नहीं, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारी चीजें अवेलेबल है। I hope चीजें यहां तक समझ में आई है, टॉपिक समझ में आया, किसी प्रकार का डाउट है feel free to ask in comment section. Next video lecture में मिलते हैं, till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Putting - Out System, weavers producing cloth at home. ये चीज समझने वाली है। Putting - Out System क्या होता है और वीवर्स घर पे कैसे क्लोथ प्रोड्यूस करते हैं। अब देखो, अभी आप सोच रहे होंगे कि Putting - Out System एक नई चीज है जो हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं, तो नया जैसा कुछ नहीं है, ये आप पढ़ चुके हैं। कहां पढ़ा है? तो पिछले वीडियो में जो हमने डिस्कस किया था ये वही चीज है। कैसे, देखिए समझिए, मैंने आपको क्या बताया था कि वीवर्स जो हैं, तो वीवर्स को ऑर्डर कौन देता है? मर्चेंट्स। मर्चेंट्स क्या करते हैं, वीवर्स को यार्न देते हैं, धागा दे देते हैं और उस धागे से बोलते हैं कि आप कपड़ा बना के ले आना हमारे पास, ठीक है। और इसी सिस्टम को क्या कहा जाता है, Putting - Out System कहा जाता है। मतलब कि आप क्या कर रहे हैं, आप, अ, मर्चेंट हैं तो आप खुद प्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं, किसी और को मतलब एक तरह से आउटसोर्स कर दिया आपने कि हाँ ये काम करके हमें दे दो आप, ये धागे से कपड़ा बना के हमें दे दो आप। तो ये होता है Putting - Out System. चलो लेकिन समझते हैं इसके डायमेंशन हम इस वीडियो लेक्चर में समझेंगे, ठीक है। क्या है, मर्चेंट They distribute the work among workers and supply them yarn. Merchant जो होते हैं तो वो क्या करते हैं, वर्क को डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं। किसके बीच में वर्क को डिस्ट्रीब्यूट करते हैं? वीवर्स के बीच में। हर वीवर को अलग अलग काम दे दिया उन्होंने कि आपका ये काम है, आपका ये काम है, आपका ये काम है, ठीक है। मतलब आपको इस तरह का, आपको साड़ी बनाना है, आपको टॉवल बनाना है, आपको लुंगी बनाना है, क्लियर है। तो ये काम दे दिया मर्चेंट ने, मर्चेंट ने गाइड कर दिया और धागा भी दे दिया, ठीक है, पैसे भी देगा मर्चेंट। अब देखो ये हो गया। उसके बाद में what advantages do the weaver है, वीवर उनके अंडर में काम करते क्यों हैं? आप ये सोच सकते हो कि वीवर उनके अंडर में काम क्यों करते हैं। वीवर खुद अपना धागा लाके क्या करें, वीव करें, कपड़ा बनाएं और बेचे अपने हिसाब से। मर्चेंट्स, दिखती बात है कि मर्चेंट्स ये सब कर रहे हैं तो मर्चेंट दान धर्म में थोड़ी ना कर रहे हैं, मर्चेंट भी अपना प्रॉफिट मार्जिन तो रखता होगा, मर्चेंट भी क्या करता होगा, दो पैसे कमाने के लिए चीजें कर रहा होगा ना। तो आप सोच सकते हो कि मर्चेंट को क्या फायदा है, या फिर मर्चेंट को तो दिख रहा है कि मर्चेंट के पास काम मिल गया, लेकिन वीवर को क्या फायदा? वीवर ये सारा सब कुछ कर रहा है तो वीवर को इससे फायदा क्या मिलता है? देखिए तो for the weavers this arrangement this arrangement seemingly has two advantages. दो फायदे हैं वीवर के पास में। क्या फायदे हैं? तो पहला, the weaver do not have to spend their money on purchase of yarn. Weaver को यार्न पे अपना पैसा खर्च नहीं करना पड़ता है। यार्न मतलब क्या है? धागा। वीवर को कहीं से कहीं तक धागा बनाना या फिर धागा खरीदना, उस चीज पे स्पेंड करना ही नहीं पड़ रहा। क्यों? क्योंकि वीवर को पता है उसे तो अपनी लूम के सामने बैठना है और क्या करना है, बुनना है उस धागे से कपड़ा। क्यों? क्योंकि धागा उनको कौन लाके दे रहा है? मर्चेंट लाके दे ही देगा। तो वीवर को एक ही एडवांटेज हो गया। दूसरा एडवांटेज क्या है? The problem of selling the finished cloth is taken care of. अब देखो मान लो क्या होता है कि मर्चेंट है ही नहीं पिक्चर में, दो मिनट के लिए सोचो बस कि मर्चेंट कहीं से कहीं तक है ही नहीं, पूरा जो ये सिस्टम है इस सिस्टम में मर्चेंट है ही नहीं दो मिनट के लिए। तो अब क्या होगा, एक वीवर को पहले धागा अरेंज करना पड़ेगा, धागा अरेंज कर लिया, चलो धागे से कपड़ा तो खुद बना लेगा, वो कपड़ा बना लिया। अब लेकिन ये कपड़ा खुद थोड़ी ना पहनेगा, वो उसे बेचना पड़ेगा ना, तभी तो उसकी रोजी रोटी चलेगी। तो अब लेकिन कपड़ा बेचने के लिए भी उसको मार्केट ढूंढना पड़ेगा, लोगों के पास जाना पड़ेगा वीवर को। तो मर्चेंट उनका आ, काम आसान कैसे कर देते हैं कि वीवर को कहीं नहीं जाना है, धागा खुद चल के आएगा वीवर के पास में, धागे से कपड़ा बना दिया उसने, उस चीज का उसको पैसा मिल गया, और ये जो कपड़ा है तो मर्चेंट खुद ले जाएगा फिर वीवर के पास से। आ गया ना समझ में? तो ऐसा सिस्टम क्या है, इसमें फायदा दिखा किसे, इसमें फायदा दिखा वीवर्स को, तो वीवर ये काम करने लगे। ठीक है, देखो अब आगे समझो लेकिन क्या है, However, in this whole system merchants have a lot of power. लेकिन इस पूरे सिस्टम में पावरफुल कौन हो गया? मर्चेंट हो गया। क्यों? क्योंकि वीवर को तो उसने विकलांग कर दिया है। वीवर को विकलांग कैसे कर दिया? देखो वीवर विकलांग ऐसे कि मर्चेंट नहीं होगा तो ना तो वीवर के पास में काम होगा, और मर्चेंट नहीं होगा तो ना वीवर को पैसे मिलने वाले, काम नहीं पैसा कैसे मिलेगा, ना उसको धागा मिलेगा, कुछ भी नहीं होना जाना है। क्लियर है? तो मर्चेंट कैसे पावरफुल है? They give orders for what is to be made and they pay a very low price for making the cloth. आगे समझ में? तो मर्चेंट्स वीवर के पास जाएंगे और ऑर्डर देंगे कि ये बनाना है, तुम्हें साड़ी बनाना है तो साड़ी ही बनाओगे तुम, तुम्हें लुंगी का ऑर्डर मिला तो लुंगी ही बनाओगे तुम। आगे ना समझ में? उसके अलावा आप कुछ नहीं बना सकते हो, जो आपको मर्चेंट बोलेगा वही वीवर को बनाना पड़ेगा। अब बनाने के बाद में क्या करना होगा, अब बनाने के बाद में देखो क्या करना होगा, जो पैसे कौन देगा उसे, तो पैसे भी मर्चेंट ही देगा। मर्चेंट बोल देगा कि भैया मैं तो तुम्हें इतने ही पैसे देने वाला हूं, तो अब वीवर के पास में कोई ऑप्शन नहीं बचा, वीवर को वही काम करना पड़ेगा। आगे ना समझ में? ये सारी चीजें हैं जो हमने देखी कि शुरुआत में वीवर्स को ऐसा लग रहा होगा कि हाँ यार अपनी झंझट खत्म हो गई, लेकिन उस झंझट खत्म करने के चक्कर में वो किसके अंडर में आ गए, वो मर्चेंट्स के अंडर में आ गए वीवर्स। क्लियर है? आगे क्या है, weaver are left with no options. तो वीवर के पास में कोई ऑप्शन नहीं, मर्चेंट के ऊपर डिपेंडेंसी उनका अल्टीमेट ऑप्शन है बस। क्लियर? आगे देखो क्या है, तो what advantages do the merchants have. Merchants को फायदा क्या है? देखो मर्चेंट्स को बहुत फायदा है। मर्चेंट्स ने वीवर्स को कम पैसे दिए और वो क्लोथ्स खरीद लिए, क्लोथ्स खरीद के फिर अपने हिसाब से जितने पैसे में बेचना है उतने पैसे में बेच सकता है वो। ठीक, समझो जरा क्या है लेकिन। तो the merchant sell the cloth to the garment factories, in this way the market works more in favour of merchants. आगे समझ में? मर्चेंट्स ने क्या करा, मैंने आपको बताया था ये वीवर है, ठीक है, और ये मर्चेंट है। क्लियर? तो मर्चेंट वीवर को जितना होगा, मतलब जितनी उसकी इच्छा होगी कि इतना पैसा देने वाला हूं, मर्चेंट वीवर को कम पैसा देगा। पूरी कहानी एक बार समझा दे रहा हूं, धागा दे दिया, कम पैसा दे दिया, और ये वीवर जो मर्चेंट के अलावा कोई जा नहीं सकते, इनके पास कोई ऑप्शन नहीं है। और जब एक बार क्लोथ ले लेगा वो, ठीक है, ये क्लोथ उसने ले लिया, तो अब इसके बाद में मर्चेंट्स के पास में तो पूरी दुनिया है सामने कि किसी को भी वो बेच सकता है क्लोथ अपना, ठीक है, किसी भी कीमत में। तो वो क्या करता है, गारमेंट फैक्ट्रीज वगैरह वालों को सप्लाई कर देता है ताकि वो क्या मिल सके, उसे अच्छी कीमत मिल सके, ठीक है, ज्यादा प्रॉफिट कमा सके वो। क्लियर है? अब disadvantages the weaver face, disadvantages क्या है तो मैंने आपको बता दिया। सबसे पहला तो क्या इनको सही प्राइस नहीं मिल रहा है। अब दूसरी चीज क्या हो रही है कि वीवर को भी अपनी कैपिटल लगानी पड़ती है। वीवर को मशीन्स जो लूम है, पावर लूम है, तो पावर लूम खरीदना पड़ेगी। अब जैसे आपकी बुक में एग्जांपल दिया बीस हजार रुपए की एक पावर लूम है तो दो पावर लूम, ठीक है। अब अपने घर का किसी एक सदस्य को और बिठाना पड़ेगा, ऐसा तो नहीं कि एक वीवर दो मशीन चला लेगा, क्लियर, शक्तिमान थोड़ी ना है वो। तो अब दो पावर लूम चल रही है घर में, चालीस हजार रुपए का आपने इन्वेस्ट करके बैठे हो, उसमें आपने घर के एक अडल्ट मेंबर को भी उसी काम पे लगा दिया, हो सकता है वो कुछ और कर लेता, अरे कुछ नहीं करता तो पढ़ ही लेता, ठीक है, पढ़ के कुछ और अच्छा कर सकता था। तो इस तरह से क्या हुआ कि वीवर्स जो है तो अलग अलग डायमेंशन से वीवर क्या कर रहे हैं, डिस्क्रिमिनेशन फेस कर रहे हैं या फिर इनइक्वालिटी को सफर कर रहे हैं। देखो हर हर चेन में बता रहा हूं मैं आपको, शर्ट इन दी मार्केट। अब थोड़ा सा आप जब बुक से बाहर निकल के कंसेप्ट समझने की कोशिश करो, कंसेप्ट समझोगे, रटोगे नहीं ना तो बहुत मजा आएगा पढ़ने में। बुक से बाहर निकल के जैसे हमने क्या देखा, पहले कॉटन था, ठीक है, cotton shirt in the market पढ़ रहे हैं तो शर्ट की पूरी जो जर्नी है उसमें कॉटन था। तो जो प्रोड्यूसर रहा कॉटन का, जैसे स्वप्ना, तो स्वप्ना ने क्या किया, मेहनत करके अपना खून पसीना बहा के कॉटन ग्रो करी, लेकिन उससे फायदा नहीं हुआ, ठीक है। फायदा कौन ले गया, जो बीच में स्वप्ना को जिसने लोन दिया था ना, वो जो जमींदार था, तो उसने क्या कर लिया, उस ट्रेडर ने प्रॉफिट मार लिया स्वप्ना का, क्लियर है। तो प्रोड्यूसर को घाटा हुआ। फिर अब ये कॉटन से कहां पे आ गया, क्लोथ पे आ गया, ठीक है। तो कॉटन से जब क्लोथ पे आया तो क्लोथ पे भी देखो, क्लोथ बनाया किसने अल्टीमेटली, वीवर ने बनाया, लेकिन यहाँ पे वीवर का प्रॉफिट कौन मार के ले गया? मर्चेंट। तो उस तरह से मार्केट इनइक्वल मतलब इनइक्वालिटीज से भरा हुआ है या नहीं, आप खुद बताओ। मार्केट में है इनइक्वालिटीज? मार्केट में जो मेहनत कर रहा है उससे क्या मिल रहा है? ठेंगा, ठीक है। तो समस्या तो है, क्लियर। अब आगे और देखेंगे हम किस तरह से काम करता है। एक चीज और समझो, पहले आपको Putting - Out System की डेफिनेशन भी समझ लो। देखो this arrangement, ये जो पूरा अरेंजमेंट पढ़ा हमने, this arrangement between the merchant and the weaver whereby the merchant supplies the raw material and receives the finished product. Merchant क्या कर रहा है? रॉ मटेरियल दे रहा है यार्न के फॉर्म में, धागे के फॉर्म में, और फिनिश्ड प्रोडक्ट जैसे कपड़े के फॉर्म में ले ले रहा है। तो ये जो पूरा सिस्टम है मर्चेंट के द्वारा जो चलाया जा रहा है, मर्चेंट और वीवर के द्वारा, इसे कहा जाता है Putting - Out System. Clear है? ये हो गया। अब आपके मन में सवाल आ रहा होगा कि समस्या तो दिख रही है हमें, ठीक है। आप डॉक्टर के पास जाओगे, बोलोगे कि यार, अ, डॉक्टर साहब हमारा सिर दर्द हो रहा है, तो आपने समस्या तो बता दी है, डॉक्टर साहब आपको सोल्यूशन देंगे, तो वो सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है कि वीवर्स को कोऑपरेटिव्स में काम करना चाहिए। क्या होते हैं कोऑपरेटिव्स, कैसे काम करेंगे वीवर्स, सारी चीजें बताऊंगा कब, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तो टॉपिक बाय टॉपिक चलेंगे जैसे हम चलते आ रहे हैं स्टार्टिंग से, ठीक है। तो नेक्स्ट टॉपिक में आपको जो बॉक्स में डिटेल दी है कि कैसे बचा जा सकता है, अ, मर्चेंट्स के चंगुल से, ठीक है, वो आपको नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पता चलने वाला है। Magnet Brains पे आपको इसी तरह से Civics ही नहीं, हिस्ट्री के भी, ज्योग्राफी के भी, और सिर्फ क्लास 7 ही नहीं, क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक की सारी चीजें, सारे टॉपिक्स, सारे सब्जेक्ट, सब टॉपिक्स, सारी चीजें free of cost video lectures के फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप क्या कर सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से समझ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। अभी घर में बैठे हो ना, और अगर ऐसा लगता है कि यार मैं सिलेबस कैसे कंप्लीट करूंगा इस साल, तो पता नहीं क्या हो रहा है, 2020 जो है तो कोरोना वायरस ने आधा हमारा, अ, जो साल है वो खा चुका है, तो चिंता की कोई बात नहीं है। ये तो आपके लिए क्या हो गया, एक तरह से एडवांटेज हो गया, घर में बैठ के आप पूरा सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो, तो चिंता क्यों करते हो, ठीक है। वीडियो लेक्चर लगाओ Magnet Brains पे, जहां जो चीजें पढ़ना है बस सर्च करो, Magnet Brains आगे डालो, आपको मिल जाएगा और पढ़ना आप स्टार्ट कर सकते हो। Fine, so this was all about, uh, Putting - Out System, weavers producing clothes at home. Next video lecture में मिलते हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे वीवर्स कोऑपरेटिव के बारे में। वीवर्स कोऑपरेटिव क्या होती है ये जानना जरूरी है। ये जानने से पहले हमें ये समझना जरूरी है कि क्यों पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था? पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरह से जो पूरा सिस्टम है, जो हम चैप्टर पढ़ रहे हैं shirt in the market, तो उसमें हमने देखा कि शर्ट जब कॉटन से, अ, क्लोथ बनने वाली प्रोसेस में आता है तो क्लोथ कौन बनाएगा? वीवर, ठीक है। बुनना किसका काम होगा? बुनकर का, एक वीवर का। वीवर जब क्लोथ बनाते हैं तो मेहनत वीवर्स ने करी तो कायदे से प्रॉफिट भी किसे मिलना चाहिए ज्यादा? वीवर्स को। लेकिन हम देखा था कि बीच में जो मिडिलमैन होते हैं, जो मर्चेंट्स होते हैं, वो कहीं ना कहीं क्या करते हैं, वीवर्स का प्रॉफिट उड़ा ले जाते हैं। मानते हो उस चीज को? अब देखो क्या है, वीवर्स का प्रॉफिट उड़ के चले गया। अब वीवर्स को बड़ी चिंता हो रही है कि वीवर्स ये सोचते हैं कि कैसे चीजों को सुधारा जाए, कैसे चीजों को सुधारा जाए, मतलब कि कैसे देखो हम ये नहीं बोल रहे हमें करोड़पति बनाओ, लेकिन जो हमारा हिस्सा है वो हमें दे दो। वीवर्स का ये कहना है, सिंपल सी चीज। क्या हिस्सा है कि वो मेहनत कर रहे हैं, वो सारी चीजें बना रहे हैं, कपड़ा पूरा बनाया उन्होंने, तो उस हिसाब से उन्हें शेयर मिलना चाहिए उनका, ठीक है, उन्हें उनका शेयर मिलना चाहिए। लेकिन हम देख रहे हैं मर्चेंट्स क्या कर रहे हैं, उनका सारा शेयर लेके चले जा रहे थे। तो ये जो Putting - Out System था, ठीक है, क्या था Putting - Out System में? मर्चेंट्स रॉ मटेरियल सप्लाई करते हैं और बदले में फिनिश प्रोडक्ट ले जाते हैं और फिर अपने हिसाब से अपनी कीमतों पे बेचते थे। तो ये जो Putting - Out System था, तो Putting - Out System में हमने क्या देखा कि weavers suffer a huge loss, weavers को एक बहुत बड़ा लॉस सहना पड़ता था, सफर करना पड़ता था। बड़ी बुरी बात है, वीवर्स कितना, अ, नुकसान सह रहे हैं ना वीवर्स। अब देखो क्या है, तो इस केस में क्या है, therefore, therefore cooperatives provide an option to reduce, ठीक है, तो इसीलिए कोऑपरेटिव्स क्या करते हैं, एक ऑप्शन प्रोवाइड करते हैं वीवर्स के ऊपर, अ, वीवर्स के पास में। क्या option? To reduce the dependence on the merchants and to earn higher income for the weavers, ठीक है। कोऑपरेटिव्स क्या होते हैं अब ये समझ लो, मुझे पता है आपके मन में सवाल कूद रहा है, लेकिन आप चिंता क्यों करते हो, Magnet Brains पे आए हो ना, सही जगह आए हो, सारी चीजें बताऊंगा। देखो तो क्या करते हैं यहाँ पे, अ, कोऑपरेटिव्स किस तरह से ऑपरेट करते हैं। तो कोऑपरेटिव्स में ये होता है, शब्द देखो कोऑपरेटिव मतलब आपस में कोऑपरेट करके चलना, ठीक है, कोऑपरेटिव मतलब सारे लोगों ने एक साथ मिला के कुछ चला रहे हैं। तो अब क्या होता है कि आपने वो वाली कहानी सुनी है छोटी क्लासेस में, एक लकड़ी रहती है तो आराम से टूट जाती है, फिर वो पूरी लकड़ियां एक साथ देते हो, फिर तोड़ने की कोशिश करते नहीं टूटती है, ठीक। तो वही चीज यहाँ पे भी है, क्या कि, अ, कोऑपरेटिव में एक तरह से ऐसा देखने को मिलता है कि एक वीवर, दो वीवर, चार वीवर, आठ वीवर, सोलह वीवर, जितने भी वीवर्स हैं सारे वीवर्स एक साथ इकट्ठे हो जाते हैं। तो क्या हो गए, संगठित हो गए, ठीक है, साथ में यूनाइटेड है और संगठन में शक्ति होती है, तो यहाँ पे उनकी शक्ति बन गई। अब वो क्या करेंगे, वो किसी मर्चेंट वर्चेंट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, सारे लोग आपस में जुड़े हैं, तो ये आपस में एक साथ बहुत सारा यार्न बुलवा लेते हैं, बहुत सारा यार्न बुलवा लिया, अब उस यार्न को आपस में बांट लेंगे, उस यार्न से कपड़ा बना लेंगे। अब कपड़ा भी बहुत सारा बन गया उनका, सारे लोगों का, पूरी कोऑपरेटिव का एक साथ। अब ये पूरे कपड़े को एक साथ बेच सकते हैं, संगठन में शक्ति होती है ना, तो शक्ति का इस्तेमाल किया इन्होंने, ठीक है। जैसे अब आपको पता है कि क्या है कि Magnet Brains पे एक टीम है हमारे पास पूरी, सिर्फ सोशल नहीं है, क्या है, साइंस भी है, एसएस मतलब एसएसटी तो है ही, साइंस भी है, मैथ्स भी है, सारी चीजें, इंग्लिश हिंदी सब कुछ है। तो आप क्या कर सकते हो, सबके साथ में पढ़ोगे ना जब, तो सारे आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अब देखो वही है, तो therefore cooperatives provide an option to reduce the dependence, ठीक, on the merchants and to earn higher income for the weavers. तो यहाँ पे अब वीवर्स को ये फायदा मिल गया कि वो एक साथ रॉ मटेरियल ला सकते हैं, एक साथ कपड़ा बेच सकते हैं। तो जो बीच में मर्चेंट उनका प्रॉफिट खा जाते थे, वो मर्चेंट्स ने उनका प्रॉफिट नहीं खाया। यहाँ पे मर्चेंट्स से, आ, मतलब, आ, मर्चेंट जो उनका प्रॉफिट गायब कर देते थे, तो उन मर्चेंट से अब इन्हें छुटकारा ही मिल गया ना एक तरह से, ठीक है। और ये कोऑपरेटिव्स में काम करने से इनको फायदा होता है। तो जो हमने आपको सवाल पिछले वीडियो में सवाल के साथ छोड़े गए थे ना कि कोऑपरेटिव्स बना के कैसे वो अपने, आ, अपने आप को सस्टेन्ड वे में चला सकते हैं, तो ऐसे चला सकते हैं। क्लियर है?
People with common interest come together and work for their mutual benefits. तो आप ये कोऑपरेटिव की डेफिनेशन लिख सकते हो कि जिन लोगों का म्यूचुअल इंटरेस्ट रहता है, जैसे हर वीवर को कपड़ा ही बनाना है तो सारे लोगों का एक साथ क्या एक ही म्यूचुअल इंटरेस्ट है, तो ये एक साथ काम भी कर रहे हैं, हमने देखा, ठीक है, म्यूचुअल बेनिफिट्स के लिए। क्लियर है? तो कोऑपरेटिव की डेफिनेशन हो गई और मैंने आपको समझा दिया, सारी चीजें क्लियर होना चाहिए। आगे देखो एक बार और देखते हैं, तो what are the benefits of cooperatives to the weavers. तो फिर से वही वाली चीजें हैं सब। They procure yarn from the yarn dealer and distribute it among the weaver. अब उन्हें यार्न का झंझट नहीं है, मर्चेंट के लिए नहीं रुकेंगे, वो डिस्ट्रीब्यूटर से ले लिया सभी लोग ने मिलके और आपस में बांट लिया। फिर क्या होता है, cooperative also does the marketing. अब वो कोऑपरेटिव के थ्रू ही मार्केटिंग कर देते हैं, लोगों को बता देते हैं क्या कि आ, हम, हमारा एक कोऑपरेटिव ग्रुप है, कपड़े बनाता है, तो अगर आपको खरीदना हो, ठीक है, बड़े बड़े जो दूसरे शहर में या फिर कोई टेक्सटाइल मिल होती है वहां पे वो क्या कर देते हैं, बता देते हैं कि हमारे पास कपड़ा है हमारे कोऑपरेटिव में, अगर आपको खरीदना हो तो, ठीक है। तो इसके चलते क्या मर्चेंट वर्चेंट की जरूरत नहीं होती है, उनके अपने लिंक्स बन जाते हैं खुद के बहुत सारे, ठीक। Therefore weaver gets a fair price on the cloth. तो अब ये जो मर्चेंट्स का काम खत्म हुआ है ना, तो अपने आप उनको फेयर प्राइस मिलना चालू हो जाता है। अब देखो गवर्नमेंट भी देखती है कि यार गवर्नमेंट को समझ आता था कि वीवर्स को लॉस सफर करना पड़ता है, मर्चेंट्स उनका प्रॉफिट बीच में से खा जाते हैं, तो गवर्नमेंट भी सोचती थी कुछ हो जाए इनका, तो कोऑपरेटिव्स ने क्या कर दिया, आधी समस्या सुलझा दी है, ठीक। अब आधी समस्या जब सुलझा दी तो क्या है कि गवर्नमेंट के लिए भी और आसान हो गया। At times the government helps the cooperative by buying cloth from them at reasonable price. तो जैसे क्या होता है, फ्री स्कूल यूनिफॉर्म प्रोग्राम। अब गवर्नमेंट क्या करती है, तमिलनाडु गवर्नमेंट का जैसे एग्जांपल देता हूं, तमिलनाडु गवर्नमेंट ने uh, जो स्टेट बोर्ड है, ठीक है, तो तमिलनाडु स्टेट बोर्ड जो है, तो वहां पे क्या है, वो बच्चों को स्कूल गोइंग स्टूडेंट्स को ड्रेस देते थे। अब ड्रेस देने के लिए कपड़ा लगेगा, पत्ते वत्ते से तो नहीं बनाएंगे ना, तो अब जो कपड़ा लगेगा तो वो कपड़ा क्या करते थे, तो तमिलनाडु गवर्नमेंट इस तरह के जो कोऑपरेटिव्स थे जो क्लोथ प्रोड्यूस करते थे उनसे कपड़ा ले लेते थे। तो डायरेक्ट जैसे हमने देखा ना मार्केटिंग की झंझट नहीं है, तो वो डायरेक्ट अब कपड़ा प्रोड्यूस किया और उनको रेडीमेड मार्केट है कि गवर्नमेंट को बेच दो, ठीक है। और गवर्नमेंट क्या करती, बच्चों को इस तरह से ड्रेस दे देती थी, ये सारी चीजों को। फिर उसके बाद में जैसे गवर्नमेंट ने क्या कर दिए, कोऑपरेटिव शॉप्स चला दिए, तो को ऑप्टेक्स ऐसे शोरूम देखे होंगे आपने, ठीक है, कोऑपरेटिव ऑपरेटेड टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज जो होती है कोऑप्टेक्स, तो ऐसे शोरूम्स के थ्रू क्या करने लगे, गवर्नमेंट बेचने लगी कोऑपरेटिव्स के प्रोडक्ट को। तो कहीं ना कहीं वीवर्स कोऑपरेटिव जो हमने पढ़ा, ये क्या है, ये समाधान है वीवर्स की समस्याओं को खत्म करने का, इससे वीवर्स की प्रॉब्लम को हम खत्म कर सकते हैं। So this was all about weavers cooperative. I hope you enjoyed it, सारी चीजें समझ में आई हैं। अब देखो हमने जो हम a shirt in the market देख रहे हैं, तो वो कहां तक पहुंच गया हमारा शर्ट, कॉटन से कपड़ा बन गया है। अब आगे और क्या, तो कपड़ा जो है तो ऐसा थोड़ी ना कि कपड़ा बन गया बस कपड़ा ही पहनना है, कपड़े से क्या बनेंगे, शर्ट बनेंगे, पैंट बनेंगे, सारी चीजें। तो वो आगे और क्या प्रोसेस में जाता है मार्केट में, इनइक्वालिटी है या नहीं है, वो सारी चीजें हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the garment exporting factory near Delhi. यही टॉपिक है आपका। अब देखिए, अभी तक हमने क्या पढ़ा चैप्टर में? हमने देखा कॉटन, कॉटन प्रोड्यूस हुआ, ठीक है। कॉटन से हमने देखा क्लोथ, क्लोथ हुआ वहां तक ठीक है। फिर क्लोथ में हमने देखा कि जो क्लोथ बनाने वाले लोग होते हैं, क्लोथ कौन बनाते हैं? वीवर्स। तो वीवर्स कहीं ना कहीं इनइक्वालिटी को सफर कर रहे थे, वो सारी चीजें। अब कपड़ा भी बन के तैयार हो गया है, अब उस कपड़े से कपड़ा बनाना है। कपड़े से कपड़ा कैसे बनेगा? मतलब आपको वो एक पीस मिला है, क्लोथ पीस है आपके पास, उससे आप शर्ट बनाएंगे, पेंट बनाएंगे, सारी चीजें बनाएंगे, क्योंकि आदमी अल्टीमेटली वही पहनने वाला है ना, शर्ट पैंट। ऐसा तो नहीं ना कि कपड़ा लपेट लोगे आप। तो क्या है कि अब हम आगे जो स्टेप बढ़ाते हैं तो उसमें हम ये देखेंगे कि गारमेंट बनाएंगे, ठीक है। उन क्लोथ से, उन क्लोथ पीस से आप गारमेंट्स बनाने वाले हो। तो the garment exporting factory near Delhi. Near Delhi क्या है ये भी समझ लो। तो आपने देखा होगा कि जैसे दिल्ली के जो आउटस्कर्ट्स हैं, जो जो स्टूडेंट्स दिल्ली के हैं वो बताना मुझे, तो दिल्ली के बाहर आप जब देखते हैं, निकलते हैं, थोड़ा सा आउटस्कर्ट्स पे जाते हैं, तो इधर हरियाणा साइड भी, इधर उत्तर प्रदेश साइड भी, ठीक है, दोनों तरफ क्या होता है, आपको देखने को मिला बहुत सारी फैक्ट्रीज है। और फैक्ट्रीज किस चीज की है? तो वहां पे कपड़े बनते हैं अलग अलग तरह के, ठीक है। तो अब यहाँ पे वही बताया, तो जो कपड़े बन रहे हैं ना, तो गारमेंट एक्सपोर्टिंग मतलब वो कपड़े जो बन भी रहे हैं तो वो हमारे देश में मुश्किल से बिकते हैं, वो कपड़े सारे कहाँ विदेश में पहुंचा दिए जाते हैं, एक्सपोर्ट कर दिए जाते हैं। अब आप बोलोगे इतना अच्छा कपड़े बनने लगेगा हमारे यहाँ? जी हाँ, कपड़े अच्छे भी बन रहे हैं, अच्छे बनने के साथ साथ में सस्ते बन रहे हैं। कैसे, सारी चीजें समझाऊंगा। सारा सब कुछ समझने से पहले एक चीज ये समझो, magnet brains स्कूल एजुकेशन, आपको पता है Magnet Brains एक फ्री एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है जहां पे हम आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक के सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, चैप्टर्स के सब टॉपिक्स, सारी चीजें free of cost video lectures के फॉर्मेट में अवेलेबल करवाते हैं। राइट now हमारे पास में क्लास ट्वेल्थ के physics, maths, biology, business studies, economics, ये सारे सब्जेक्ट्स के कोर्स वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे। और इसके अलावा जो सब्जेक्ट्स हैं वो सारे सब्जेक्ट्स के वीडियो लेक्चर्स भी मिलेंगे बहुत ही जल्दी। क्लियर है? उसके बाद में देखो सारी चीजें चल रही है यहाँ पे। अभी आप ये वीडियो लेक्चर्स रेगुलर बेसिस पे क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। क्लास इलेवेंथ में मैथ्स है, फिजिक्स है, बिजनेस स्टडीज है, जियोग्राफी है, पॉलिटिकल साइंस है, these are the running courses. बाकी जो बचे हुए हैं वो भी स्टार्ट होने वाले हैं। फिर क्लास टेंथ और नाइन्थ सारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। इसमें हिंदी इंग्लिश ऐड कर लेना आप, हिंदी इंग्लिश के भी बहुत जल्दी कोर्सेज अपलोड होने वाले हैं। Physics, chemistry, maths, biology, economics, civics, history, geography, ठीक है, ये मेरा डिपार्टमेंट है पूरा। आगे देखिए अगर तो नाइन्थ में भी उसी तरह से सारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है, physics, chemistry, maths, biology, economics, civics, history, geography. अभी आप सेवंथ में हैं तो अपने uh, जो सीनियर्स हैं उन्हें बताएंगे और सेवंथ से नीचे वाले जो जूनियर्स हैं उन्हें भी बताएंगे, ठीक है। और आप तो पढ़ ही रहे हैं, ठीक है, तो आपकी क्लास कहां गई, ये गई। Science, maths, civics, history, geography, सारा सब कुछ, इंग्लिश हिंदी ऐड कर लो, ठीक। सिक्स में भी वही चीज है, तो science, maths, civics, history, geography सारा सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है ना जहां पे आप अपना सिलेबस बैठे बैठे घर बैठे कंप्लीट कर सकते हो। मतलब अभी आपको पता है स्कूल्स नहीं खुल रहे हैं, कब खुलना है अभी कुछ तय नहीं है, लेकिन हम अपनी पढ़ाई करना थोड़ी ना बंद कर देंगे। तो पढ़ाई कैसे करेंगे? तो आपके पास में टीचर है, आपके मोबाइल के अंदर सारे टीचर है। और इंटरेस्टिंग चीज, आपको स्कूल में तो ऐसा रहता है कि यहाँ टीचर बदलते हैं, सारी चीजें होती है। आपको यहाँ पे तो एक मोबाइल रखना है बस, एक मोबाइल में आपको सारे टीचर्स मिल जाएंगे, सारी क्लासेस मिल जाएंगी। और ठीक है, और वेट करना पड़ता है कि सिक्स क्लास कंप्लीट होगी साल भर में जब सेवंथ का पढ़ेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है, सिक्स का सिलेबस कंप्लीट करो उसी साल में सेवंथ भी पढ़ सकते हो आप, अगर आप चाहो तो, ठीक है। अ, वैसे अगर देखें हम एट्थ क्लास में भी science, maths, civics, history, geography ये सारी चीजें कंप्लीट हो चुकी है, ठीक। तो अभी आप सेवंथ से एट्थ में जाओगे जब, तो आपको सब कुछ कंप्लीट मिलने वाला है। आगे क्या है, अ, फिफ्थ क्लास और फोर्थ क्लास, जिन्हें हम छोड़ देते हैं अधिकतर लोग कि हाँ छोटी क्लास है अभी फोर्थ फिफ्थ, लेकिन नहीं, वो छोटी क्लास नहीं, वो फाउंडेशन बनता है वहां पे। तो, अ, जैसे मैथ्स है, अ, एनवायरमेंटल स्टडीज जो है, ईवीएस, तो ये सारे सब्जेक्ट्स भी आपको अवेलेबल होंगे और हिंदी इंग्लिश ऐड कर लो। क्लियर है? ये सारा सब कुछ आपको Magnet Brains के यूट्यूब चैनल पर, वेबसाइट पर, वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। एंजॉय। चलो तो वापस टॉपिक पे आते हैं हम। टॉपिक देखिए क्या है हमारा, वीवर्स, मर्चेंट और ये garments exporting factory near Delhi. ये चीज समझो, ये क्लियर है ना आपको मैंने जो बताया अभी तक। अब देखिए क्या है, तो वीवर्स क्लोथ प्रोड्यूस करने वाले हैं, कॉटन क्लोथ उन्होंने बनाया, ये मर्चेंट्स को दे देंगे मान लो। अब मर्चेंट्स क्या करेंगे, मर्चेंट्स ने अपना बीच में प्रॉफिट कमा लिया और merchants supplies it to the other traders, और जो दूसरे ट्रेडर्स हैं तो इन क्लोथ पीस को कहां तक पहुंचा देंगे, क्लोथ, क्लोथ पीस को पहुंचा देंगे garment exporting factory near Delhi, ठीक है। अब कपड़ा आ गया है फैक्ट्री में, फैक्ट्री में क्या होता है, चीजों को बनाया जाता है, तो उस कपड़े से शर्ट बनाया जाएगा। चलो ठीक है, प्रोड्यूस शर्ट्स, तो यहाँ पे क्या हो गया, फैक्ट्री ने शर्ट बना दिए। शर्ट बनाने के बाद क्या होता है, these shirts are exported to the foreign buyers, export to the foreign buyers. ये क्या चीज है, डाउट है आपको, समझाता हूं देखो। तो ये मैंने आपको जैसे क्या हेडिंग देखो, यहाँ पे हेडिंग क्या लिखी, गारमेंट एक्सपोर्टिंग। यहां जो गारमेंट्स बने, यहां जो शर्ट बना है, ये शर्ट क्या होने वाला है, एक्सपोर्ट होने वाला, आपके देश से बाहर जाने वाला है। दो चीजें होती है, आपका देश है तो जो देश में अंदर आएगा वो इंपोर्ट कहलाएगा, जो देश से बाहर जाएगा वो एक्सपोर्ट कहलाएगा। तो आपने आपके देश में शर्ट बनाया और शर्ट को आप दूसरे देशों को बेच दे रहे हो, ठीक है, अमेरिका को, फॉर से अमेरिका को आपने बेच दिया, ठीक है, तो अब आप क्या हो गया, ये आपने एक्सपोर्ट कर दिया। क्लियर। आगे देखो क्या है, अब ये जो आप जिनको एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो बड़े-बड़े बिजनेस हाउस होते हैं। बड़े-बड़े बिजनेस हाउस मतलब क्या होते हैं कि बड़े-बड़े ब्रांड्स होते हैं, बड़े-बड़े ब्रांड्स ने इंडिया में कपड़े बनवाए, ठीक है। अब वो अपना टैग लगाएंगे बस कि हाँ ये हमारी ब्रांड है, प्यूमा है तो प्यूमा टैग लगाएगा कि ये प्यूमा, और फिर क्या हो जाएगा, लोगों को ऐसा लगने लगा कि भैया ये तो बहुत बड़ी ब्रांड है, पता नहीं कहाँ अंतरिक्ष अंतरिक्ष में बना के लाए होंगे कपड़े, ऐसा कुछ नहीं होता, ठीक है। तो वो क्या होता है, ये पूरी जो चेन आपने समझी, ये, ये कह सकते हैं डेवलपिंग कंट्रीज में क्यों आती बड़ी बड़ी ब्रांड्स, पता है, क्योंकि यहाँ पे सस्ता लेबर मिल जाता है। आगे समझाऊंगा देखो अब मैं, ठीक है। अब जब ये बड़े-बड़े बिजनेस हाउस रहते हैं तो बड़े बिजनेस हाउस है वो काम दे रहे हैं लोगों को, लोगों को पैसा दे रहे हैं ना, तो उसके चलते they have their own term of operation, उनके अपने खुद के टर्म्स एंड कंडीशंस होते हैं काम करवाने के। कैसे टर्म्स एंड कंडीशंस, तो देखो यहाँ पे they demand the lowest price from the suppliers, ठीक है, तो सप्लायर्स से सबसे कम प्राइस मांगते हैं वो। मतलब क्या है कि जैसे ये ये कंपनी है, तो इस कम, इसी कंपनी ने क्यों एक्सपोर्ट किया पता है? क्योंकि इसी कंपनी ने बोला होगा कि मैं सबसे कम पैसे में आपको करके दे दूंगा, इस तरह से। They set high standards for quality of production and timely delivery. अब देखो पैसा कम देंगे लेकिन बोलेंगे भैया टाइम पे डिलीवरी होना चाहिए, ठीक है, स्टैंडर्ड्स बहुत ज्यादा हाई सेट कर देते कि आपको ये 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 करना होगा इस तरह से। तो they set high standards for quality of production and timely delivery. Clear? आगे क्या है? Any defects और delay in delivery is dealt with strictly, ठीक है। तो अब क्या होता है कि अगर मान लो कोई आ, कोई गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री है वो जो टाइम टाइमली डिलीवर नहीं कर पाई है, या फिर मान लो कोई डिफेक्ट निकल गया, तो उनको क्या पैसे काट दिए जाते हैं, बोलते काटो इसके पैसे, ठीक है, ओवर एक्टिंग के पैसे काटो। तो उस तरह से क्या होता है, पैसे भी काट लिए जाते हैं। अब आप देखो तो ये प्रेशर है बहुत ज्यादा, यहां पे अगर आपको बिग बिजनेस हाउसेस के साथ काम करना है तो बहुत ज्यादा प्रेशर है। अभी जो प्रेशर है तो this pressure is keep this pressure keeps on shifting, ठीक है, this pressure keeps on shifting, keeps on shifting में क्या है ये समझो। बिजनेस हाउस के पास कुछ नहीं, उसके पास पैसा है, उसने प्रेशर किसके ऊपर डाला, जो फॉरेन बायर्स को जो एक्सपोर्ट करते हैं, जो एक्सपोर्टर्स होते हैं। अब एक्सपोर्टर किसके ऊपर प्रेशर डाल देंगे, फैक्ट्री के ऊपर, फैक्ट्री मर्चेंट्स के ऊपर, ठीक है, मर्चेंट्स वीवर्स के ऊपर। तो क्या होता है, अल्टीमेटली प्रेशराइज किया जाता है यहाँ पे कि आपको कम से कम पैसे में क्या करके देना है, कपड़ा बुन के देना है। तो ये मर्चेंट क्या कर लेगा, अपना प्रॉफिट बचा लेगा, ठीक है। और ये प्रेशर ऐसा शिफ्ट होता है कि जो नीचे है ना, ठीक, जो ग्राउंड लेवल पे है, जो ट्रायंगल का बेस होता है, ट्रायंगल का बेस मतलब जैसे आप समझो ऐसे, अब क्या होता है कि यहां पे तो बिजनेस हाउस बैठा बड़ा वाला, ठीक है, जो सबको पैसे दे रहा है, सब कुछ करवा रहा है। अब ये वीवर्स हैं जो कपड़ा बुन रहे हैं, तो इनके ऊपर अल्टीमेटली बहुत ज्यादा प्रेशर होता है। क्यों? क्योंकि सारे लोग अपना अपना प्रेशर शिफ्ट करते रहते हैं। वीवर किसको शिफ्ट करेगा, वो तो अपनी हैंडलूम के ऊपर ही प्रेशर लगाएगा, फटाफट फटाफट कपड़े बनाना पड़ेंगे, वो दिक्कतें रहती है। क्लियर है? तो जैसे यहां पर दिया Impex garment factory, Impex garment factory की कहानी बताई गई है कि इंपेक्स गारमेंट फैक्ट्री में किस तरह से काम होता है। दिल्ली के पास की एक फैक्ट्री के बता रहे हैं, एक केस स्टडी उससे समझने की कोशिश करना कि कैसे चीजें काम करती है। इंडस्ट्री में उन्होंने सत्तर लोग रख के रखे हैं काम पे, ठीक है। अब ये सत्तर लोग हैं तो इनमें से परमानेंट कोई भी नहीं है। जिस दिन ऐसा लगता है एम्प्लॉयर को, जो इंडस्ट्रियल ओनर है, ठीक है, फैक्ट्री ओनर है, उसे ऐसा लगता है कि यार काम अच्छे से नहीं कर रहा, निकाल दो इसको, ठीक है, जरूरत नहीं है काम पे लेबर्स की, निकाल दो इसको, ठीक। सबसे ज्यादा जो पैसा दिया जाता है वो टेलर को दिया जाता है, और अधिकतर जो काम करने वाले लोग हैं तो उसमें विमेन है, महिलाओं को काम पे रखा उन्होंने, ताकि फटाफट फटाफट वो अपने हिसाब से काम करवा सकें, ठीक है। तो इसका मतलब ये नहीं कि पुरुष काम नहीं करते हैं, पुरुष भी काम करते हैं, क्लियर है। तो अब क्या हुआ आगे कि टेलर जो है तो टेलर को सबसे ज्यादा थ्री थाउजेंड रुपीज दे रहे हैं। अब जैसे दूसरे काम जो है, ठीक है, उस पर स्त्री करना, ठीक है, अब स्त्रियां स्त्री करेगी वहां पे, प्रेस जो हो रही है, आयरन जो हो रही है, तो आयरनिंग के डेढ़ रुपया मिलता है पर पीस पे। फिर उसके बाद में जैसे आप देखोगे तो डिफेक्ट्स वगैरह चेक करना, ये काम के लिए रख लिया। फिर बटनिंग वगैरह के लिए किसी को बटन लगाने का काम दे दिया, उनको और कम पैसे मिल रहे हैं। तो जो काम करवा रहे हैं तो आप देखो कितने कम पैसे पे काम करवा रहे हैं, तो कॉस्ट इफेक्टिव बनना चाह रहे हैं कि कम से कम पैसे में ज्यादा से ज्यादा आउटपुट लिया जा सके, ज्यादा से ज्यादा काम करवाया जा सके। आया ना समझ में? ये सारा सब, सब कुछ हमने क्या करा, देखा, डिस्कस किया और समझा? The garment exporting factory near Delhi. अब जो हम देख रहे हैं shirt in the market, वो शर्ट बन गई है और एक्सपोर्ट भी हो गई है। अब एक्सपोर्ट होके कहां गई है? बिग बिजनेस हाउसेस के पास में, जैसे मान लो यूएसए में गई है। तो अब जो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर होने वाला है उसमें हम सम अप करेंगे सारी चीजों को। क्या सम अप करने वाले हैं? सम अप करेंगे कि आखिरकार ये जो पूरी प्रोसेस है वो कैसे काम करती है। तो shirt in the market में हम जब देखेंगे कि यूएसए वो शर्ट पहुंच गया अगर, तो वहां क्या होता है आगे जाने के बाद में। क्लियर है? ये सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the shirt in the United States. United States में एक शर्ट है, उसके बारे में। एक शर्ट है मतलब क्या? देखो चैप्टर क्या है हमारा, a shirt in the market. अभी जो मार्केट है, मार्केट कहां पहुंच गया? United States, United States of America, USA में। क्लियर? देखिए क्या है टॉपिक को मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। तो एक समराइजिंग टॉपिक है। क्या समराइजिंग टॉपिक है कि अभी तक जो हमने चैप्टर में चीजें पढ़ते आए हैं, क्या क्या पढ़ा अभी तक हमने चैप्टर में? हमने चैप्टर में देखा किस तरह से एक प्रोड्यूसर कॉटन प्रोड्यूस करता है, ठीक है, स्वप्ना की कहानी देखी थी। फिर वो वहीं से क्या होता है, कॉटन से थ्रेड बनता है, थ्रेड यार्न जो बनता है, यार्न से फिर क्या बनता है, क्लोथ बनता है, कपड़ा बनता है, वीवर जो उसे बुनते हैं। अब वीवर्स जो है तो वीवर्स क्या कर देते हैं, मर्चेंट्स को दे देते हैं, मर्चेंट्स ट्रेडर्स को दे देते हैं, ट्रेडर्स कहां पहुंचाते हैं, तो जो क्लोथ पीस था ना, उस क्लोथ पीस से अब गारमेंट्स बनेंगे। गारमेंट्स में क्या, तो जैसे शर्ट बना है, ठीक है, शर्ट की जगह पेंट भी बन सकती है, साड़ी भी बन सकती है, कुछ भी बन सकता है। तो वो क्लोथ पीस से कपड़ा बनता है गारमेंट, और वो गारमेंट क्या किया जाता है, फिर ट्रेडर्स लेते हैं और ट्रेडर्स उन्हें एक्सपोर्ट कर देते हैं। एक्सपोर्ट मतलब क्या है, मैंने बताया था आपको कि आपका देश है तो देश से आप बाहर पहुंचा देते हैं। एक्सपोर्ट किया आपने, अब एक्सपोर्ट करने के बाद क्या होता है, एक्सपोर्ट करने के बाद में जैसे आप मार्केट कहाँ है, तो ये इंडियन मार्केट से घूमते फिरते अलग अलग फॉर्म में जब शर्ट बना तो शर्ट बन के ये यूएसए के मार्केट में बिक रहा है, ठीक है, और वही चीज हम पढ़ रहे हैं, shirt in the United States. तो let us sum up the chapter. देखो चैप्टर यहाँ खत्म नहीं हो गया, अभी तो दो वीडियो लेक्चर और देखेंगे हम, दो अलग और टॉपिक्स बचे हैं जो आपके, वो भी डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर समराइज करने की बारी आती तो ऐसे समराइज हम कर सकते हैं यहाँ पे इस तरह से कि जो शर्ट है वो शर्ट पूरा मार्केट घूमते फिरते क्या होता है, अल्टीमेटली कंज्यूमर के पास पहुंचेगा। और अब क्या हो रहा है, तो हम यहां पे देख रहे हैं कि एक डेवलप्ड कंट्री है यूनाइटेड नेशंस, वो इंडिया के मार्केट से शर्ट को उठा के ले गया। उसके पीछे के भी कारण समझो, उसके पीछे के कारण क्या है, उसके पीछे के कारण ये है कि यहां पे उसको सब कुछ बहुत सस्ते में मिल गया, लेबर सस्ते मिल गए, ठीक है, कॉस्ट कम करी गई जितनी हो सकती थी उतनी कम। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया कि किस तरह से जो प्रेशर होता है कॉस्ट कम करने का, वो अल्टीमेटली जो लोअर हायरार्की होती है, जैसे वर्कर्स हो गए जो फैक्ट्री में वर्कर्स काम कर रहे हैं, या फिर जो वीवर्स हो गए, जो प्रोड्यूसर्स हो गए, उन लोगों के ऊपर बर्डन आता है। उल्टा होता है कि आप जैसे मार्केट में पहुंचा और मार्केट में जब बिकेगा ना, तो ये देखो, the shirt produced is sold in a large cloth shop in United States for twenty six dollar, ठीक है, या फिर एटीन हंड्रेड रुपीज, तो लगभग लगभग अठारह सौ रुपये में ये शर्ट बिकने वाला है। अब आप अगर देखोगे इंडिया में एक सिचुएशन में बता रहा हूँ, जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताई कि जो गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उन्होंने अपने यहाँ पे जो काम पे रखे, तो जो बटनिंग वगैरह करते हैं जो इंसान, ठीक है, जैसे टेलर है मान लो, तो वो टेलर क्या करता है, महीने भर काम करता है, जब उसे तीन हजार रुपये दे रही है फैक्ट्री, ठीक, और उसने ऐसे शर्ट कितने बना दिए होंगे, तीन हजार शर्ट बना दिए होंगे, तीन हजार से ज्यादा शर्ट बना दिए होंगे। तो उसके लिए तो एक शर्ट की कीमत सौ रुपए से भी, मतलब उसे तो कुछ मिला ही नहीं एक शर्ट में, क्या मिला, सौ रुपए से भी कम मिल रहा है एक शर्ट पे, और वही शर्ट बिक कितने में रहा है, अठारह सौ रुपए में। तो जिस इंसान ने शर्ट बनाया है उसे आप कुछ नहीं दे रहे हो और एक शर्ट बिक रहा है अठारह सौ रुपए में, तो यहाँ पे पैसे मिल किसको रहे हैं फिर? तो जो हायर हायरार्की होती है, ठीक है, मतलब जैसे हम देखें बिजनेस हाउस जो होता है, तो वो पैसे कमा लेगा। अब आपको यही चीज एनालाइज करना है पूरी, क्लियर है। अब देखो यहाँ पे ये जो डेटा दिया गया है, ठीक, कि प्रॉफिट छह सौ रुपए का, एडवर्टाइजमेंट तीन सौ रुपए का, स्टोरेज दो सौ का, परचेज दो सौ रुपए की, तो ये सबकी आपकी बुक में अलग हो सकता है, यहाँ पे अलग हो सकता है, मुझे जो इमेज मिली उसमें अलग है, ठीक है। लेकिन हमें समझना एक ही चीज है इसमें, क्या क्या आप यहाँ देखोगे तो ये शर्ट पे छह सौ रुपए का प्रॉफिट है। ये किसका हो गया छह सौ रुपए का प्रॉफिट, जिसने ये लार्ज क्लोथ शॉप खोल के बैठा है ना जो, तो वो क्लोथ शॉप्स वाले ने छह सौ रुपए का अपना प्रॉफिट रख लिया है। अब फिर उसने क्या करा, एडवर्टाइजमेंट में तीन सौ रुपए लगा दिए। तो जैसे आप देखोगे क्या कि बाहर कहीं पे क्या है, बाहर कहीं पे आप पोस्टर देखोगे जिसमें ऋतिक रोशन ने शर्ट पहन के रखा है, समझ रहे हो, तो उस तरह से एडवर्टाइजमेंट में पैसा चले जाता है। फिर स्टोरेज की अगर बात की जाए तो अब आपको स्टोर भी करना रहता है ना शर्ट को, मतलब कहाँ से आ रहा है, इंडिया से आ रहा है तो आप कैसे बुला रहे हैं उसे, शिपमेंट वगैरह ये सारी चीजें। खरीदा था, अब इंडिया से बुलवाया है तो आपने जो गारमेंट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी वाला था तो उसने आपको शर्ट ऐसे नहीं दे दिया कि ले जाइए आप मेरे फूफा जी के रिश्तेदार हो, आपसे पैसे लेगा ना वो। लेकिन अब देखो क्या है, अठारह सौ रुपए में बिक रहा है तो इसका मतलब ये नहीं कि अठारह सौ में ही खरीदा भी गया होगा। ये जो यूएस में क्लोज शॉप्स हैं तो उन्होंने अठारह सौ रुपए में नहीं खरीदा होगा, उन्होंने हो सकता है नौ सौ रुपए में ही खरीदा हो, समझ रहे हो चीज को। उन्होंने नौ सौ रुपए में ही, जैसे यहाँ पे तो क्या दिख रहा है, परचेस दो सौ रुपए ही दिख रहा है, तो बहुत कम पैसों में खरीदा जाता है। क्यों? क्योंकि वो आगे अपनी और कॉस्ट ऐड करते हैं, लाए उन्होंने शोरूम में जैसे बढ़िया एडवर्टाइजमेंट पे पैसा खर्च किया है उन्होंने, लाइट्स वगैरह लगाए, एयर कंडीशन वगैरह, मॉल में जो शॉप है उसका रेंट दे रहे हैं, तो ये सारी कॉस्ट भी तो निकालना पड़ेगी उन्हें, जो हमने पिछले चैप्टर्स में पढ़ी पढ़ी है ना, वही सारी चीजें हैं। एडवर्टाइजमेंट वगैरह कैसे काम करता है मार्केट, वही समझा रहे हैं हम आपको। तो उन्हें अभी सारी कॉस्ट भी निकालना पड़ी होगी। अब जब उन्हें सारी कॉस्ट निकालना है तो सारी कॉस्ट निकालने के उन्हें उन्हें ये सारी चीजें तो करना ही पड़ेगी, मानते हो नहीं मानते हो इस चीज को, उन्हें सारा सब कुछ पे करना पड़ेगा, पे किया उन्होंने, ठीक है। तो अब उस तरह से क्या हो रहा है कि फाइनली जब ये शर्ट बिकता है तो ये अठारह सौ रुपए में बिकता है, क्लियर। अब सवाल ये आता है यहाँ पे, और इसी सवाल को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में भी डिस्कस करेंगे। देखो आपको पता है कि हम क्या करते हैं, हर चीज को सिस्टमेटिक हर टॉपिक वाइज पढ़ते चलते हैं। आपकी बुक में ये जो टॉपिक दिया उसमें कुछ फिलअप्स टाइप से दिए हैं कि जो गारमेंट एक्सपोर्टर है उसने इतने में बेचा, उसने वर्कर्स को पच्चीस रुपए दिए हैं, ठीक है, जो टेलर थे उसको भी बहुत कम पैसा मिला। तो यहाँ पे आपको डिस्पैरिटी देखने को मिलेगी। और नेक्स्ट टॉपिक जो है आपका वो इसी चीज को दर्शाता है कि who gets what, किसको क्या मिल रहा है मार्केट में, मार्केट में कितनी इनइक्वालिटी है। मैंने आपको बताया था कि जब हम पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो एक क्वेश्चन साथ में लिए लिए चलना अपने साथ। कौन सा क्वेश्चन था वो कि इनइक्वालिटीज कैसे एग्जिस्ट करती मार्केट में। तो यहां देखो स्वप्ना को क्या मिला, स्वप्ना को मिला ठेंगा एक तरह से देखा जाए तो, क्योंकि उसने जो कॉटन प्रोड्यूस करी, जिस कॉटन से हो सकता है एक हजार शर्ट बनने वाले हो, उन उस कॉटन का उसे कितना रुपए मिल रहा है, उस कॉटन का उसे मात्र तीन हजार रुपए मिला था। ट्रेडर वगैरह सब बीच में मर्चेंट ट्रेडर ने उसका प्रॉफिट खा गए थे। तो इनइक्वालिटी है और इनइक्वालिटी कैसे काम करती है वो नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे हम, टॉपिक ही वही है आपका। तो आपको यहाँ पे ये एनालाइज करना है कि शर्ट जो है तो शर्ट की पूरी जो कंप्लीट चेन होती है, मार्केट कैसे काम करता है, वो आपको यहाँ पे देखना है, समअप करना है, यहाँ पे कंक्लूड करना है कि हाँ मार्केट में आप देखो तो खेत से उठ के बड़े से शोरूम तक जो शर्ट पहुंचा तो उसकी क्या प्रोसेस रही है, कैसे काम हुआ, वो सारा सब कुछ हमने इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया है। I hope you enjoyed it. सारी चीजें समझ में आई है, नहीं आई है तो कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। क्लियर? एक और इंपॉर्टेंट चीज इसी के साथ साथ में, ये आपने Civics पढ़ा, लेकिन जैसे आपका हिस्ट्री है, जैसे आपका क्या है ज्योग्राफी है, सारी चीजें पढ़ना है तो कहां से पढ़ोगे भैया? Magnet Brains से पढ़ोगे, ठीक है। Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी सब्जेक्ट्स के सारे चैप्टर्स, चैप्टर्स के टॉपिक्स, टॉपिक्स के भी सब टॉपिक्स बिल्कुल जैसे इस तरह से हम पढ़ते हैं सिस्टमैटिक वे में अवेलेबल है। और इंटरेस्टिंग चीज क्या है, सारे video lectures free of cost available है, कोई पैसा नहीं लग रहा है आपका, ठीक है। आपको क्या करना है, आपको पढ़ना है, आपका सिलेबस कंप्लीट करना है, बस। कुछ कर सकते हो तो वो ये कर सकते हो आप कि आप इस चीज को शेयर कीजिए अपने जूनियर्स के साथ, अपने सीनियर्स के साथ, उन्हें बताइए कि सारी पढ़ाई यहाँ पे हो जाएगी। स्कूल कब जब खुलेंगे तब खुलेंगे, अभी हम क्या कर सकते हैं, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकते हैं यहाँ पे Magnet Brains के साथ। क्लियर है? So this was all about. Next video lecture में नेक्स्ट टॉपिक के साथ मिलते हैं। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे who are the gainers in the market. अब इस वीडियो लेक्चर की हेडिंग से आपको समझ में आ गया होगा कि हम सिंपल सी चीज ये पढ़ने वाले हैं कि मार्केट सिस्टम जो पूरा है, हम क्या पढ़ रहे हैं, a shirt in the market. तो शर्ट इन दी मार्केट में आपने पूरा मार्केट सिस्टम देखा, मार्केट सिस्टम कैसे काम करता है, ठीक है, प्रोड्यूसर से लेके जो शर्ट बना है बिका शोरूम में जाके वहां तक चीजें आपने देखी है। तो अब आपको यह बताना है कि इसमें बहुत सारे लोग थे पूरी चेन में। अब ये जो बहुत सारे लोग थे तो इन बहुत सारे लोगों में किसने कितना गेन किया, किसको कितना प्रॉफिट मिला, कौन सच में ग्रो करा, कौन ग्रो नहीं करा, ये सारी चीजें आपको इस वीडियो लेक्चर में जानने को मिलेगी, हम डिस्कस करेंगे। आगे ना समझ में आता चीजें। देखिए क्या है, buying and selling takes place at every shop in the chain. ठीक है, हमने पूरी चेन देखी कि प्रोड्यूसर, प्रोड्यूसर से ट्रेडर, मर्चेंट्स, बहुत सारे मिडिलमैन आ गए, ठीक है, और अल्टीमेटली क्या वो प्रोड्यूसर जो रॉ मटेरियल था तो उसकी मैन्युफैक्चरिंग वगैरह ये सब कुछ होकर अल्टीमेटली शोरूम्स के थ्रू होते हुए कंज्यूमर के पास पहुंचा। ये पूरी चेन बनी एक, ठीक है। सिंप्लीफाइड वे में चेन देखें तो प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और बीच में जितने भी ट्रेडर्स, मैन्युफैक्चरिंग वगैरह वो सब कुछ, ये एक चेन हो गई है।
अब चेन में क्या हो रहा है कि बहुत सारी जगह, सिर्फ ऐसा नहीं कि एक ही बार खरीदा जा रहा है एक ही बार बेचा जा रहा है, मत बहुत सारी जगह क्या होता है बाइंग और सेलिंग होती है। जैसे एक एग्जांपल देता हूं, कॉटन बेचा, किसको बेचा? ट्रेडर को। तो सपना, स्वप्ना के लिए तो वो फाइनली एक बार बेचना खत्म हुआ, लेकिन शर्ट की जो प्रोसेस है पूरा जो मार्केट, तो मार्केट में वो कॉटन आगे भी बिकेगी ना। तो स्वप्ना ने बेच दी, ठीक है, अब वो ट्रेडर ने खरीदी है, ट्रेडर ने खरीदी तो उसने बाइंग भी करी और ट्रेडर ने किसी और को बेची तो सेलिंग भी हुई है, ठीक है। अब वो ट्रेडर ने किसी मर्चेंट को बेची मान लो, तो मर्चेंट ने अब गारमेंट एक्सपोर्टिंग जो यूनिट्स थे, फैक्ट्रीज थी, उन्हें बेचा, तो उसने बाइंग भी करी सेलिंग भी करी। तो एक ही प्रोडक्ट के लिए कितनी बार बाइंग सेलिंग होती है मार्केट में, मानते हो इस चीज को, बाइंग सेलिंग हुई है। अब देखो क्या है, तो अब इतनी बार सौदे हुए, इतनी बार खरीदना बेचना हुआ है, तो इसमें हर इंसान को कहीं ना कहीं पैसा मिला होगा, कहीं ना कहीं पैसा दिया होगा उसने। अब सवाल यही है कि who are the gainers in the market, clear है। अब सबसे पहले who were the people, ये जानना जरूरी है कि who were the people, ठीक है, लोग कौन थे, ठीक है, लोग कौन थे जिन्होंने, जिनके बीच में ये चेन चली, तो लोग कौन कौन थे। तो हम अगर इस टॉपिक में, इस चैप्टर में जो पढ़ा उस हिसाब से देखें तो लोग कौन कौन थे। स्वप्ना थी, एक ट्रेडर था, ट्रेडर के बाद में मर्चेंट्स आए, मर्चेंट्स के बाद में वीवर आए, वीवर के बाद में हमने देखा तो और ट्रेडर आए, ट्रेडर के बाद में हमने फैक्ट्री के बारे में देखा कि गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्रीज जो थी उनके पास पहुंचा। वो फैक्ट्री में आप देखेंगे तो वर्कर्स हैं वहां पे, फैक्ट्री ऑनर्स ओनर है, ठीक है, वहां पे वर्कर के बीच में एक टेलर है, तो कितने सारे लोग हैं। फिर उसके बाद में हमने क्या देखा तो शर्ट प्रोड्यूस होने के बाद में एक्सपोर्ट किया गया, तो एक्सपोर्टिंग ट्रेडर्स होंगे वो। एक्सपोर्टिंग ट्रेडर के बाद में फिर अगर हम देखें आगे तो और कौन लोग आ जाएंगे, एक्सपोर्टिंग ट्रेडर के बाद में हम देखेंगे तो बिजनेस हाउस हो जाएंगे, बिग बिजनेस हाउस, ठीक है। तो अब ये इतने सारे लोग थे जो चेन में काम कर रहे थे, ठीक है। अब क्या होता है अगला सवाल, did they all gain the same profit? ये इंपॉर्टेंट चीज है। सेम, चलो हम बोल रहे हैं कि प्रॉफिट किसी को सेम मत दो, क्यों? क्योंकि हर इंसान अलग अलग मेहनत कर रहा है। तो आप क्या बोलोगे, सबसे ज्यादा मेहनत किसने करी? भैया सबसे ज्यादा मेहनत तो स्वप्ना ने करी, उसने जो कॉटन ग्रो किया वो भी मेहनत है। फिर मेहनत करी वीवर ने, उस धागे से कपड़ा बना दिया, नहीं तो धागे लगा के घूमोगे क्या, तो धागे से कपड़ा बना दिया, वीवर ने भी मेहनत करी। फिर आगे अगर आप देखोगे तो क्या है, वीवर की मेहनत के बाद में आप देखते हैं कि बिग मैन्युफैक्चरर्स जो हैं, तो बड़े जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने इंडस्ट्री के अंदर वर्कर्स रखे, मैन्युफैक्चरर ने तो सब प्लांट लगाया है, मतलब मशीन वगैरह सब कुछ लगा दिए, वर्कर्स ने मेहनत की, काम किया, शर्ट बनाया, कपड़े से शर्ट बनाया, ठीक है। अब क्या होता है, ये सारी जो प्रोसेस आई तो आपने देख लिया काम करने वाले लोग कितने थे। कुछ लोग क्या है मैनेजमेंट लेवल पे चीजों को इधर से उधर कर रहे हैं बस, ठीक। अब लेकिन अगर बात सवाल ये पूछे, पूछा जाए, did they all gain the same profit, क्या हर इंसान ने सेम प्रॉफिट गेन किया? नहीं, बिल्कुल नहीं। क्यों? जैसे हम देखेंगे तो ये देखो, there were people who made profits in market and there were some who did not gain as much as this buying and selling, ठीक है। अब क्या होता है कि आप देख रहे हैं कि शर्ट जो है, पिछले वीडियो में मैंने बताया अठारह सौ रुपए में बिका है, तो उस हिसाब से क्या है कि भैया जिसने शर्ट बनाया है, टेलर जो है, उसे कम से कम अठारह सौ में 25% तो मिलना चाहिए था उसका कट, साढ़े चार सौ रुपए तो मिलना चाहिए थे, लेकिन पच्चीस रुपए मिलते हैं उसको। अब बताओ, ठीक है, तो ये क्या हुआ, डिस्पैरिटी देखने को मिली आपको। Who all the, who are the gainers in the market, तो is the tailor gainer in the market, ठीक है, क्या उसने कुछ गेन किया मार्केट में? कुछ नहीं, मार्केट ने उसे एक्सप्लॉइट कर लिया। क्लियर है? तो there were people who made profits, लेकिन वहीं पे आप देखोगे जिसने शोरूम डाल के बैठा है, जिसने क्या किया, जिसने, अ, यूएसए में डिस्प्ले किया उस शर्ट को, ठीक है, सिर्फ अपनी दुकान पे ला के रखा है उसने खरीद के, और क्या आप जब ख-, खरीदने जाओगे तो उसने एक हजार रुपए में लाया था, वो आपको अठारह सौ में बेच देगा, आठ सौ रुपए का उसने प्रॉफिट कमा लिया, ठीक है। तो कुछ लोग तो क्या थे जिन्होंने बहुत बड़ा प्रॉफिट बनाया, and there were some who did not gain as much from this buying and selling despite their, uh, having to-, uh, despite they having toiled very hard they earned little, ठीक है। तो उन्होंने इतनी ज्यादा मेहनत करी, तो मेहनत करने के बावजूद भी उन्हें क्या मिला, बहुत कम मिला। मेहनत ज्यादा पैसा कम, मेहनत कम पैसा ज्यादा। तो मार्केट क्या है, मार्केट यहां पे हम कहेंगे मार्केट बहुत ज्यादा अनइक्वल है, इनइक्वालिटी एग्जिस्ट करती है मार्केट में। आगे समझ में? So this was all about who are the gainers in the market. तो आपने देख लिया कि गेनर्स जो है मार्केट में तो अधिकतर कौन होते हैं, जो हायरार्की में टॉप पे होते हैं, ये मैंने आपको पहले भी बताया, जैसे बड़े-बड़े बिजनेस हाउस हो गए, ठीक है, लेकिन जो काम करने वाले हैं नीचे वर्कर्स हैं, ये सारे लोग हैं, इन्हें कोई प्रॉफिट नहीं मिलता, जो चीजों को संभाल रहे हैं, सब कुछ चला रहे हैं, उन्हें प्रॉफिट नहीं मिलता है, ठीक है। यहाँ पे देख लो वीवर जो है परेशान हो रहा है, ये बड़े मैन्युफैक्चरिंग हाउस सब कुछ मशीन वगैरह से कर रहे हैं, ये जो वर्कर्स हैं ये भी मेहनत कर रहे हैं, लेकिन प्रॉफिट यहाँ पे कौन ले जाएगा, यहाँ इस केस में देखोगे मर्चेंट्स प्रॉफिट ले जाएंगे, इस केस में देखोगे तो फैक्ट्री ओनर जो है वो प्रॉफिट ले जाएगा। मिला क्या, बाकी जो मेहनत करने वाले लोग थे उन्हें ठेंगा। अब आप देखो इसे अगर आप एक सोशलिस्ट आइडियोलॉजी के हिसाब से देखोगे ना, चलो ये आपने आइडियोलॉजीज पढ़ी नहीं है, तो जैसे हम वर्कर्स के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो सही है, लेकिन अगर फैक्ट्री ओनर के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो हम ये भी बोल सकते हैं फैक्ट्री ओनर ने भैया फैक्ट्री लगाई है, मर्चेंट्स इतना सारा सब कुछ मैनेज करते हैं, तो उनका भी प्रॉफिट होना चाहिए, उनका भी प्रॉफिट हो लेकिन इनका भी प्रॉफिट हो, हम ये कहना चाहते हैं। सिंपल, सबका प्रॉफिट हो कुल मिला के, खत्म बात। ये सारी चीजें पढ़ी हमने। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम मार्केट और, अ, इक्वालिटी की बात करेंगे, कि यही मतलब इसी चीज को एक्सटेंड करेंगे जो आपका नेक्स्ट टॉपिक है ना, तो टॉपिक वाइज चीजें पढ़ते चल रहे हैं हम। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं जो कि लास्ट टॉपिक है आपके चैप्टर का। क्लियर है सारी चीजें यहां तक कंप्लीट। Magnet Brains पे आपको इसी तरह से वीडियो लेक्चर्स जो है क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सारा सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है, सारे वीडियो लेक्चर्स, ठीक है, सारे टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। तो आप इन्हें बहुत आसानी से पढ़ सकते हो, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हो। और पसंद आ रहा है तो क्या करना है आपको, ठीक है, लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही रहे हैं, मुझे पता है, मैं कहता भी नहीं हूं बार बार, ठीक है, लेकिन आपको बताना है अपने जूनियर्स को और अपने सीनियर्स को Magnet Brains के बारे में। Fine, this was all about. Next video lecture में नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मार्केट एंड इक्वालिटी के बारे में। Market and equality last topic है इस चैप्टर का, जो हमारा चैप्टर है Class 7 Civics का चैप्टर। चैप्टर का नाम क्या है? A Shirt in the Market. ठीक है, तो A Shirt in the Market ये जो चैप्टर है इसके सारे टॉपिक्स जितने भी थे सारे टॉपिक्स को हमने वन बाय वन पढ़ लिया, ठीक है, समझ लिया, सारी चीजें कर ली। अब जो लास्ट टॉपिक है ये क्या है? Market and equality. अब आप बोलोगे ठीक यही टॉपिक, ठीक है, आपको ऐसा लगेगा देजा वू हुआ है, ठीक है, क्योंकि पिछले चैप्टर में भी ठीक यही टॉपिक हमने पढ़ा था। जी हाँ, तो पिछले चैप्टर में हमने मार्केट सिस्टम देखा था। अब यहाँ पे इक्वालिटी इनइक्वालिटी के पर्सपेक्टिव से फिर से यही टॉपिक, हेडिंग यही है लेकिन कंटेंट अलग होगा अंदर, समझो, ठीक है। क्या समझें तो देखो प्रॉफिट की अगर बात होती है, देखो मार्केट में क्या होता है, मार्केट में प्रॉफिट के लिए फॉरेन बिजनेस पर्सन भी होते हैं, मार्केट में प्रॉफिट के लिए वीवर्स भी होते हैं। मतलब वीवर्स भी अगर मेहनत कर रहे हैं, धागे से कपड़ा बना रहे हैं, तो इसलिए नहीं कि उनका पैशन है, वो अपना पेट पालना चाहते हैं ना, मतलब अपने परिवार को खाना मिल सके, वो खाना खा सकें, जीवन जी सकें। जीने के लिए क्या जरूरी है? आप बोलोगे ऑक्सीजन, खाना पीना, सारी चीजें जरूरी है, ठीक है, लेकिन उन सारी चीजों के लिए पैसा भी चाहिए रहेगा ना। तो अब क्या है कि वीवर्स भी काम करते हैं मार्केट में, मार्केट में फॉरेन बिजनेस पर्सन जो है, फॉरेन बिजनेस पर्सन मतलब क्या है कि ये यूएसए में कोई एक अंकल बैठे होंगे, उन्हें क्या लग रहा है, उन्हें लग रहा है इंडिया में मार्केट बहुत बड़ा है, तो वो इंडिया में पैसा लगा देते हैं, डोनाल्ड ट्रंप जैसे लोग, ठीक है, आप बिलीव मी डोनाल्ड ट्रंप का बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट है इंडिया में, क्लियर। तो अब क्या होता है कि फॉरेन बिजनेस पर्सन जो बैठे हैं तो वो वहां से क्या करेंगे, वहां से इंडिया में जैसे हमने देखा था एक्सपोर्ट यूनिट थे दिल्ली में, हमने देखा था तो एक्सपोर्ट यूनिट्स नियर दिल्ली, तो ये जो फैक्ट्रीज थी तो हो सकता है फैक्ट्री किसके द्वारा ओन की गई हो, किसी फॉरेन बिजनेस पर्सन के द्वारा या फिर किसी मल्टीनेशनल कंपनी के द्वारा ओन की गई हो। वो इंडिया में क्यों लगाएंगे प्लांट, ठीक है। तो आपने जैसे इसमें पढ़ा है कि मैंने आपको यूनियन कार्बाइड वाले केस से भी बताया था, इंडिया में प्लांट लगाने के पीछे का कारण ये है सिंपल सा कि इंडिया में वो लोग चाहते हैं कि यहाँ पे क्या हो, आ, मतलब यहाँ पे उन्हें सस्ता लेबर मिल जाए। सस्ता लेबर कैसे मिल जाएगा कि इंडिया में पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, इंडिया में रॉ मटेरियल सस्ता मिल जाएगा। तो उसके चलते उन्होंने देखा कि यार यूएसए में फैक्ट्री लगाना भी महंगा है, वहां पे लेबर भी सस्ते नहीं मिलेंगे, सस्ते में काम नहीं करेंगे, इससे अच्छा हम क्या कहां लगाएं प्लांट, इससे अच्छा प्लांट हम इंडिया में लाके लगाते हैं, इंडिया में लगाएंगे और बुलवा लेंगे, अपने एक्सपोर्ट करवा लेंगे। तो ये जो एक्सपोर्ट यूनिट्स रहते हैं, these are being owned by foreign business person. वहीं पे वीवर्स जो हैं, तो ये वीवर्स कौन है, ये वर्कर्स बन जाते हैं, ठीक है। ये एक्सपोर्ट यूनिट्स जो होते हैं तो उनमें काम करने वाले वर्कर्स हो जाते हैं। अब देखो सिर्फ फैक्ट्री लगा देने से तो नहीं कि फैक्ट्री में प्रोडक्ट प्रोड्यूस होने लगेंगे, उसके लिए आपको क्या लगेंगे, उसके लिए आपको वर्कर्स लगेंगे ना। अब ये वर्कर्स जो है काम कर रहे हैं, जो फैक्ट्री को चला रहे हैं, वो वीवर्स हैं। अब बात अगर आती क्या है कि पैसा किसको कितना क्या मिल रहा है, तो हम देखेंगे प्रॉफिट पूरा, पूरा कौन उड़ा के ले जाते हैं, तो इस तरह के जो बिजनेसमैन होते हैं जिनने ओन करके रखा है इन एक्सपोर्ट यूनिट्स को, वो पूरा बिजनेस ले, पैसा ले जाएंगे। जो वर्कर्स हैं जो काम कर रहे हैं उस फैक्ट्री के अंदर, वो उतना मतलब सैलरी तक ही सीमित रह जाते हैं। क्लियर है? तो not everyone gains equally in the market. Market में हर इंसान को इक्वल गेन्स नहीं होते हैं। मार्केट अनइक्वली काम करता है। मार्केट अनइक्वली कैसे काम करता है कि मार्केट में कुछ लोगों के पास है तो बहुत है, कुछ लोगों के पास नहीं है तो नहीं है। ठीक है, प्रोडक्शन जो प्रोसेस होता है तो प्रोडक्शन प्रोसेस में एक मतलब किसी भी चीज का, आप सर्विसेज की बात कर लो, गुड्स की बात कर लो, कुछ भी अगर प्रोड्यूस हो रहा है तो एक मेजर हिस्सा एक सेक्शन के पास रहता है, दूसरा सेक्शन जो मेजोरिटी में होता है लेकिन उसके पास में प्रॉफिट नहीं होता है। ठीक है, पैसा कम होता है। क्लियर? आगे देखो क्या है, तो मार्केट देखो दो तरह से देख, देख सकते हैं हम मार्केट को। मार्केट इनइक्वालिटी की जब हम बात करते हैं तो ये तो आपको दिख गया मार्केट में इनइक्वालिटी है, उसे प्रूफ करते हैं। देखो कैसे, तो मार्केट में क्या होता है, market offers people opportunities for work and to be able to sell things that they grow and produce. कैसे, ये समझाता हूं। देखो क्या होता है कि अगर मार्केट नहीं होता, फॉर फॉर एग्जांपल लो, मार्केट नहीं होता तो स्वप्ना जो है, स्वप्ना ने कॉटन प्रोड्यूस करी है, वो कॉटन खाती क्या? नहीं खाती ना। कॉटन का क्या करती है वो कॉटन, अगर मार्केट नहीं होता, कोई खरीदने वाला नहीं होता, तो फिर वो कॉटन किसी काम की नहीं होती है। तो इस सेंस में मार्केट जो है वो नो डाउट अपॉर्चुनिटीज ऑफर करता है आपको कि आप अपने प्रोडक्ट को बेच सकें। साथ ही साथ ये मार्केट भी क्या करता है, it usually it is usually the rich and the powerful that gets the maximum earnings from the market. लेकिन यही मार्केट में क्या होता है कि डोमिनेट कौन कर रहे हैं, जो रिच हैं, जिनके पास पहले से पैसा है, जो पावरफुल है, जो थोड़े से पावर में है, वो लोग डोमिनेट कर रहे होते हैं मार्केट में। तो अब क्या क्या रिलेट करोगे आप कि मार्केट तो है लेकिन मार्केट में कुछ लोग क्या है, कुछ लोग अपने पैसे के कारण डोमिनेट कर रहे हैं। मार्केट में ही लोगों को, दूसरे लोगों को जो जिनके पास कुछ नहीं, उन्हें अपॉर्चुनिटीज दिखती है। तो अब होता क्या है कि इनकी अपॉर्चुनिटीज का फायदा उठाते हैं ये लोग, ठीक है, ये वाला सेक्शन। और इसी के कारण हम कहते हैं कि मार्केट में इनइक्वालिटीज हैं। मार्केट में इक्वालिटी की बात करोगे तो इक्वालिटी नहीं है, मार्केट में क्या है, इनइक्वालिटी है। आया ना समझ में? इस तरह से चीजें काम करती, इस तरह से चीजें चलती हैं। फाइन। तो in the same market poors have to depend on the rich and the powerful for various things. इसको एक्सप्लेन करें, देखो तो इसका एक्सप्लेनेशन मैं आपको बताता हूं कि इस केस में हमने देखा जैसे स्वप्ना जैसे जो फार्मर्स थे उन्होंने क्या किया, कॉटन तो प्रोड्यूस कर लिया, लेकिन अब उन्हें कॉटन बेचना है अपना, तो वो डिपेंडेंट होंगे किसके ऊपर, रिच और पावरफुल के ऊपर। They have to depend on the rich and powerful. उन्हें अपना कॉटन बेचना है तो किसी ट्रेडर से पैसा उधार लेके खेती करना होगी पहले तो, तो वहां पैसा लग रहा है उन्हें, डिपेंड डिपेंडेंस देखो, ठीक है, कि स्वप्ना निर्भर है किसके ऊपर, उस ट्रेडर के ऊपर, फिर अपना कॉटन बेच दिया। उसके बाद जैसे आप देखते हैं क्या वीवर्स है, तो वीवर्स के पास धागा नहीं है तो धागा उन्हें कोई मर्चेंट ला के दे रहा है तो मर्चेंट के ऊपर डिपेंडेंट हो गए। फिर उनको बेचना भी है वो कपड़ा, तो वो खुद नहीं बेच पाएंगे तो वो क्या कर देंगे, वो मर्चेंट को दे देंगे। तो इस तरह से मार्केट क्या है, मार्केट एक ऐसे सिस्टम में काम करता है जहां पे हम देखते हैं कि जो जिसके पास रिसोर्सेज की कमी है वो आदमी क्या हो जाता है, वो आदमी पीछे रह जाता है, उस आदमी के पास में अपॉर्चुनिटीज नहीं होती है मार्केट में, ठीक है। ये एक बड़ी समस्या है, क्लियर है। और यूजुअली क्या देखने को मिलता है कि रिच और पावरफुल जो होते हैं तो वो मार्केट में डोमिनेट कर जाते हैं, इस कारण से इनइक्वालिटीज आती है, और ये भी मैंने आपको समझा दिया। क्लियर है यहां तक चीजें, ठीक। There are there are ways to overcome these, ठीक है, such as forming cooperatives of producers and ensuring that laws are followed strictly. अब अगर आपको ये पूरे मार्केट का सिस्टम समझ में आया, आपने देखा कि लोग एक्सप्लॉइट हो रहे हैं, तो मार्केट में अगर आपको चीजें सही तरह से व्यवस्थित तरह से चलाना है तो उसका सिस्टम क्या है, उसका सिस्टम सिंपल सा ये है कि आपको क्या करना होगा, कोऑपरेटिव्स बनाना होगा, जैसे मैंने आपको बताया था वीवर्स कोऑपरेटिव वाले टॉपिक में समझाया था, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर जो है ना आपका, उसमें भी हम देखेंगे कि किस तरह से ये जो इनइक्वालिटीज हैं, इन इन इनइक्वालिटीज को खत्म करने का एक सोल्यूशन क्या है कि आप कोऑपरेटिव्स बनाओ। तो तवा मत्स्य संघ के बारे में पढ़ेंगे हम नेक्स्ट चैप्टर में, ठीक है। वो देखेंगे कि वहां पे कैसे कोऑपरेटिव काम करता है, क्या चीजें चलती है, किस तरह से इनइक्वालिटीज को खत्म किया जा सकता है। तो फाइनली इस कंसेप्ट के साथ में हमारा चैप्टर होता है कंप्लीट फाइनली, ठीक है। तो अब चैप्टर हो गया कंप्लीट हमारा, एंजॉय करो, क्यों? क्योंकि ये चैप्टर कंप्लीट हो गया, सेकंड लास्ट चैप्टर था। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम अगला चैप्टर स्टार्ट करेंगे। नहीं, एक चीज छूट गई है, क्या? एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। तो जो एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं आपके, उन एनसीईआरटी क्वेश्चंस को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो चैप्टर थ्योरी पार्ट पे तो यहां तक पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब थ्योरी पार्ट पे सारे टॉपिक, सब टॉपिक सब पढ़ लिया आपने। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम आपको बताने वाले हैं कि जो क्वेश्चंस हैं उनके आंसर्स क्या होने वाले हैं। क्लियर है? Magnet Brains पे आपको पता है कि किस तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक ऐसे ही सारे वीडियो लेक्चर्स, टॉपिक, सब टॉपिक, सब कुछ फ्री वीडियो लेक्चर फॉर्मेट में अवेलेबल है, जिन्हें आप पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं, अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। आपको बस करना क्या है कि अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताइए Magnet Brains के बारे में, शेयर कीजिए Magnet Brains को। क्लियर? नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में एनसीईआरटी सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे एनसीईआरटी सॉल्यूशंस। किस चैप्टर के? तो जिस चैप्टर को हम थ्योरी पार्ट पर डिस्कस कर चुके हैं, Class 7 Civics का चैप्टर, चैप्टर है shirt in the market. ये चैप्टर के सारे टॉपिक्स पिछले वीडियो तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिए हैं। सारे आ, सब टॉपिक्स, जितना भी जो भी आपके चैप्टर में था, हर कंसेप्ट को हमने कॉम्प्रिहेंसिवली डिस्कस किया। मानते हो? चलो बढ़िया। अब देखो, आ, हमने चैप्टर समझ तो लिया, लेकिन अल्टीमेटली हमें क्या करना होता है, एग्जाम में आंसर लिख के आना होता है, ठीक है। क्वेश्चन बुक में से आ जाते हैं कभी कभी, एट्थ क्लास तक जाओगे तब तक ही मजे हैं, उसके बाद में फिर अंदर से ऐसा घूम के क्वेश्चन आएगा ना कि चक्री बन जाओगे, ठीक है। तो अब क्या होता है, जब क्वेश्चन ट्विस्ट होके आता है तब उसके लिए आपको प्रिपरेशन क्यों कैसी करना है, तो उसके लिए प्रिपरेशन हम थ्योरी पार्ट पे करते हैं। इसीलिए मैं आपको बहुत इनडेप्थ जाके समझाता हूं चीजों को, ठीक है। अब जब आप इनडेप्थ समझते हो चीजों को तो आपको यह है कि अगर क्वेश्चन मन से लिखने को आएगा तो हम लिख सकते हैं, लिख सकते हो। लेकिन अगर क्वेश्चन जो एनसीईआरटी में दिया वो आ गया तो वो भी मन से लिख सकते हैं, लेकिन हमारे पास क्योंकि एनसीईआरटी क्वेश्चंस हैं तो जब क्वेश्चन पता है तो हम उनका आंसर भी आपके साथ डिस्कस कर ही लेते हैं। अब देखो एनसीईआरटी क्वेश्चन जो होते हैं ना, तो थोड़े से टेढ़े ऐसे होते हैं कि उसमें कभी-कभी कुछ एक्टिविटीज होती है। जैसे इस चैप्टर में क्वेश्चन नंबर 4 में है तो एक्टिविटीज आप खुद कर सकते हो, बाकी सारी चीजें तो हम डिस्कस कर ही लेते हैं। क्लियर है? तो अब इसी के साथ इस चैप्टर के देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन है हमारे पास में। पहला question, what made Swapna sell the cotton to the trader instead of selling to, uh, at the Kurnool cotton market? Swapna को आपने देखा कि स्वप्ना ने कॉटन कहां बेची, ट्रेडर को बेची। क्यों? क्योंकि, अ, यही तो बताना है, what made Swapna to sell the cotton to the trader. ठीक है, वो जा, वो चाहती तो कुर्नूल मार्केट में भी जाके बेच के आ सकती, उसको पता था कि वहां अठारह सौ रुपए भाव मिल रहा है, ठीक है, लेकिन फिर भी वो पंद्रह सौ रुपए के भाव में क्या करती है, ट्रेडर को बेच देती। क्यों? सवाल। अब जवाब देखो तो Swapna is a small farmer in Kurnool Andhra Pradesh and grows cotton on her small, uh, piece of land. She decide, she had borrowed money from a local trader at the starting of the cropping, uh, season. ठीक है, थोड़ा सा एंगल देना पड़ता है झुक के, ताकि क्या हो, कोई रिफ्लेक्शन जो आ रहा है तो उसमें, uh, दिखे कि अच्छा लिखा क्या है यहाँ पे। क्लियर? तो अब देखो क्या होता है, क्योंकि स्वप्ना ने पैसे उधार लिए थे ट्रेडर से और ट्रेडर ने कंडीशन लगाई थी। ठीक है, the trader lent her money on the condition that she would sell all her cotton to him. ठीक है, तो ये कंडीशन जब डाल दी ट्रेडर ने, तो उसके चलते स्वप्ना, अ, चाहते हुए ना चाहते हुए अपना कॉटन जो है कुर्नूल मार्केट में नहीं बेच सकती। ठीक है, thus, uh, she had no other option than selling cotton to him. So this was all about this question. Clear है? अब नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, describe the conditions of employment as well as the wages of worker in the garment exporting factory. Garment exporting factory हमने देखा था कि किस तरह से ट्रेडर्स जो हैं तो वो कपड़ा जो बनता है वो कपड़े को गारमेंट एक्सपोर्टिंग फैक्ट्री में पहुंचा देते हैं, पहुंचा दिया। ठीक है, do you think the workers get a fair deal? आपको ये बताना है कि क्या कंडीशन थी, कंडीशन मैंने आपको बताई थी वीडियो लेक्चर में। ठीक है, और अब आपको ये बताना है कि क्या वर्कर्स को एक फेयर डील मिली कि हाँ जितना उतने मेहन-, जितना उन्होंने मेहनत किया उतना उनको पैसा मिला। तो अब देखते हैं, ये समझिए, the conditions of employment and wages of workers are, क्या कंडीशंस है? The workers have to work at least 10 to 12 hours in a day. काम तो बहुत करवा रहे हैं उनसे, 10 से 12 घंटे काम करवा रहे हैं। Their job is not permanent, permanent नहीं। Example, workers are hired on temporary basis. जब अगर लगता है एम्प्लॉयर को कि अब इनकी जरूरत नहीं तो उन्हें हटा दिया जाता है। तो इस तरह से their job is not permanent. ठीक है, workers are hired on temporary basis. Temporary basis पे वर्कर्स को हायर किया जाता है कि हाँ अभी जब तक काम चल रहा है तब तक के लिए रहो आप, नहीं तो फिर बाद में आप चले जाओ। क्लियर है? तो उस तरह से टेम्पररी बेसिस पे किया जाता है। और हाँ, their wages are fixed according to their skills. जैसे टेलर जो है, टेलर को सबसे ज्यादा पैसे, अब सबसे ज्यादा में ऐसा भी नहीं है कि कोई 50-25 लाख का पैकेज होगा उनका, 3000 रुपए महीने के मिलते थे बस। ठीक है, तो their wages are fixed according to their skills, और वो जैसा काम करते हैं तो उन स्किल्स के अकॉर्डिंग उनकी वेजेस को फिक्स कर दिया गया था। ठीक है, पैसे ज्यादा नहीं मिलते थे। अब जब हमने सारी सिचुएशन देखी तो इस हिसाब से हम कंक्लूड क्या कर सकते हैं कि according to me workers are not getting a fair deal. Workers को एक फेयर डील नहीं मिल रही, वर्कर्स आर बीइंग एक्सप्लॉइटेड, उनके साथ में क्या हो रहा है, अन्याय हो रहा है, दिखा यहाँ पे। ठीक है, लास्ट क्वेश्चन क्या है, तो think of something common that we use, ठीक है, it could be sugar, tea, milk, pen, paper, pencil etcetera. मतलब कुछ भी एक सामान जो हम इस्तेमाल में लेते हैं, तो जो सामान है उसके बारे में सोचो, आंख बंद करके सोच लो, सोच लिया, ठीक है। अब क्या है, discuss through what chain of market this reaches you. दो क्वेश्चन है, देखो कि ये जो सामान आपने जो भी सोचा, जैसे हम क्या सोचते हैं, शुगर सोचते हैं, चलो ठीक है, तो ये सामान आप तक कैसे पहुंचा, क्या चेन ऑफ मार्केट है, चेन ऑफ मार्केट समझाना है कि कौन कौन रहते हैं, ठीक है। अब can you think of the people that help in the production of trade. तो अब जैसे चेन ऑफ मार्केट समझाओ, चेन ऑफ मार्केट के बारे में समझाओ कि लोग कौन कौन रहते हैं। तो हम यहाँ पे दो चीजें देखेंगे, चेन ऑफ मार्केट जो है कैसे काम करती है वो, ठीक है, फिर people that help in the production of और ट्रेड ऑफ शुगर। तो अब जैसे हमने शुगर ली कमोडिटी, तो शुगर की चेन ऑफ मार्केट और कौन कौन लोग उसमें काम करते हैं। चेन ऑफ मार्केट को अगर समझें तो शुगर केन ग्रोअर्स होते हैं जो फार्मर्स होते हैं, ठीक है। तो क्योंकि अल्टीमेटली शुगर केन एक क्या है, नेचुरल प्रोडक्ट है, ठीक है, आप उसे कल्टीवेट करते हैं, आप उसकी खेती करते हैं, तो आपको वहां पे किसान तो लगेंगे ही ना, बिना किसान के क्या बना लोगे आप, ये बताओ दो मिनट के लिए। आप खुद नहीं बन सकते हो क्योंकि खाओगे पियोगे, खाना पीना कहां से आएगा, किसानों के पास से आएगा, ठीक है। तो किसान है तो आप हो, समझ लेना इस चीज को। तो sugar cane growers sugar cane grow करते हैं वो, ठीक है। दी फार्मर्स, अब आगे क्या है, कांटा होता है एक, कांटा मतलब क्या है चीज है यहाँ पे, तो कांटा मतलब वेइंग मशीन जो होती है ना, जिसपे आप तोल तराजू जो होता है, जिसपे आप वजन करते हो कि कितने गन्ने निकले आपके, कितने शुगर केन निकले, ये सारी चीजें। तो कांटा, weighing machine and purchase of sugar cane. तो अब क्या होता है कि फार्मर से शुगर केन जब लिया जाता है तो उसे तोला जाता है, इतना शुगर केन है दे दो भैया, ठीक है। अब फिर क्या होता है, ये शुगर केन जो है तो शुगर केन शुगर मिल पहुंचता है, शुगर केन तुलने के बाद में शुगर मिल पहुंचता है, शुगर मिल जाने के बाद में क्या होता है, शुगर मिल जाने के बाद में होलसेल डीलर जो होता है, ये समझना, शुगर मिल पहुंच गया, शुगर मिल में जाने के बाद में क्या बनेगा, शुगर मिल में शुगर ही बनेगी, तो शुगर बन गया। फिर जो होलसेल डीलर होता है, तो शुगर खरीदता कौन है, एक होलसेल डीलर जो मतलब बल्क में बहुत सारी क्विंटल्स में क्या करता है, जो शुगर खरीद लेता है, और बहुत सारी क्विंटल्स में शुगर खरीदने के बाद में वो क्या करता है, वो रिटेलर्स को देता है। हमने चेन ऑफ मार्केट समझा था, तो रिटेलर्स क्या करेंगे, अब चुटपुट चुटपुट में बांटने वाले हैं। चुटपुट चुटपुट कैसे, तो आपको दस किलो का शुगर चाहिए तो आप दस किलो शुगर कहां, ऐसा थोड़ी ना कि शुगर मिल ही पहुंच जाओगे, चलो दस किलो शुगर लेके आते हैं। होलसेलर बहुत सारी लाया उसने, थोड़ी थोड़ी बांट दी रिटेलर्स को, रिटेलर्स आपने और बहुत थोड़ी ले ली, आपके यूज के हिसाब से ले लिए, एक, एक केजी, दो केजी, दस केजी जितनी आपको चाहिए रहेगी, ठीक है, और अल्टीमेटली कंज्यूमर के पास। तो ये चेन ऑफ मार्केट्स हैं, ठीक है। अब आगे अगर समझे हम तो people that help in the production of trade of sugar, किन लोगों ने मदद करी है, तो farmers, mill owners, workers, wholesalers, retailers, ये सारे लोग होते हैं। देखो फार्मर, मिल ओनर जिसने शुगर मिल ओन करके रखी है, फिर वर्कर्स हैं वो जो शुगर प्रोड्यूस कर रहे हैं, शुगर के गन्ने से रस निकाल के शक्कर बना रहे हैं, फिर क्या है होलसेलर होते हैं जो बहुत सारा खरीदता है, रिटेलर होता है। तो ये सारे लोग जो है प्रोडक्शन प्रोसेस में लगे हुए हैं। क्लियर है? क्वेश्चन नंबर फोर जो आपको रीअरेंज करना है वो आप खुद से करेंगे, क्यों? क्योंकि वो ऐसी एक्टिविटी है जो आप खुद से कर सकते हैं। अब इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है तो अब ये पूरी तरह से कंप्लीट होता है। इसमें हम क्या देते हैं, पूर्ण आहुति देते हैं कि हाँ भैया चैप्टर थ्योरी पार्ट पे भी, क्वेश्चन आंसर वाले पार्ट पे भी, सारे पार्ट्स पे कंप्लीट हो गया है। किसी प्रकार का डाउट है, क्या करना है, कमेंट सेक्शन आपका इंतजार कर रहा है। फाइन, Magnet Brains पे आपको क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स के और इसी तरह से मतलब सारे टॉपिक्स, एनसीईआरटी सॉल्यूशन सब कुछ मिलेगा, ठीक है, सब कुछ मिलेगा, वो तो सही है, लेकिन ये सारी चीजें वीडियो लेक्चर्स के फॉर्मेट में, सारे video lectures free of cost मिलेंगे, कोई प्रो नहीं, कोई कुछ नहीं, ठीक है, जो है आपके सामने, क्लियर है। नोट्स खरीदना है वेबसाइट पे जा सकते हैं आप। और इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आपको क्या करना है, इसके लिए आपको सिर्फ अपने जूनियर्स और सीनियर्स को बताना है, Magnet Brains पे पढ़ना है, अपना सिलेबस कंप्लीट करना है। टिल then मतलब अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम लास्ट जो चैप्टर उसे कंप्लीट करने वाले हैं, तो लास्ट चैप्टर स्टार्ट करने से पहले आपको क्या करना है और stay connected and keep learning. Thank you, thank you very much.